Hello students, welcome again to learn with dhritiman. तो हम लोग Polity कर रहे हैं, Polity का क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर वन, और ये चैप्टर का नाम है भारत का राजनीतिक विकास। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इस चैप्टर में उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले यानी स्वतंत्रता से पहले और बाद में जो रियासतें थीं उन्हें किस तरीके से भारत में उनका विलय किया गया, उसके बाद राज्य बने, तो सभी प्रोसेस जो है वो हम इस चैप्टर में अच्छे से समझ लेंगे। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, 1947, 1947 से पहले अंग्रेजों ने भारत को किन दो भागों में विभक्त किया था? आंसर है कि अंग्रेजों ने स्वतंत्रता से पहले भारत को दो भागों में बांट रखा था, एक तो ब्रिटिश प्रांतों में यानी ब्रिटिश भारत और दूसरा देसी रियासतें। इसके अलावा केंद्र शासित जो प्रदेश था वो भी बनाया हुआ था। ठीक है, तो अंग्रेजों ने भारत को दो भागों में बांट रखा था, एक ब्रिटिश भारत और दूसरा देसी रियासतें। क्वेश्चन सेकंड, उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व भारत में कितनी रियासतें थी? तो उस वक्त भारत में पाँच सौ बासठ रियासतें थीं। देखिए जैसे हम आज देखते हैं हमारे अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो उस समय जो रियासतें थीं वो पाँच सौ बासठ रियासतें थीं। तो अगर टोटल देखा जाए तो उस वक्त पाँच सौ पैंसठ थी, लेकिन तीन रियासतें जो थीं वो अपने आप को स्वतंत्र मानती थीं और जब भारत का जब विलय किया, भारत में जब इन रियासतों का विलय किया गया तो तीन रियासतों ने तो मना ही कर दिया था शामिल होने से। उसके बारे में हम आगे देखेंगे। क्वेश्चन थर्ड, कौन सी तीन रियासतें भारत में नहीं मिलना चाहती थी? तो वो तीन रियासतें थी कश्मीर, हैदराबाद व जूनागढ़, जो गुजरात में पड़ता है। तो देखिए हैदराबाद जो था वो बिल्कुल भारत के मध्य, मध्य में ही है, यानी मध्य से थोड़ा सा अगर दक्षिण की तरफ जाएँगे तो वहां पर पड़ता है जूनागढ़, जो कि बहुत ज्यादा फेमस जगह थी क्योंकि वहां पर हम देखते हैं कि जो आपका सोमनाथ मंदिर है उसके लिए फेमस था। ठीक है, और कश्मीर, जिसका आज भी कश्मीर जिसको पाकिस्तान जो है वो अपना क्षेत्र मानता है और उस पर अवैध कब्जा किया हुआ है। तो ये जो तीनों क्षेत्र थे, तीनों रियासतें थी, ये भारत में नहीं मिलना चाहती थी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, जो बच्चे नोट्स बना रहे हैं तो वो प्लीज नोट्स भी बनाते जाएं। वर्ष 1946 में भारत की अंतरिम सरकार का गठन हुआ, तब राजनीतिक विभाग का प्रशासन किसे सौंपा गया? तो अंतिम सरकार का गठन हुआ तो राजनीतिक विभाग का प्रशासन जो है वह गृह मंत्रालय को सौंपा गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, रियासती विभाग का गठन कब हुआ और उसके अध्यक्ष कौन थे? तो इस क्वेश्चन पर आपको लगाना है स्टार, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रियासती विभाग का गठन कब हुआ? 5 जुलाई 1947 को हुआ। अध्यक्ष जो थे वह सरदार वल्लभ भाई पटेल थे और वीपी मेनन जो थे उनको सचिव बनाया गया था। 1947 के समय वायसराय कौन थे? तो वायसराय जो थे वो थे लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, 1947 के समय वायसराय कौन थे? Lord Mountbatten. नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के समय रियासती विभाग के गठन के समय सचिव किसे बनाया गया? तो हमें पता है कि रियासती विभाग का गठन 5 जुलाई 1947 को हुआ था। सरदार वल्लभ भाई पटेल को अध्यक्ष बनाया गया था और वीपी मेनन को सचिव बनाया गया था। क्वेश्चन एट, किसने 15 अगस्त 1947 से पूर्व ही अधिकांश रियासतों का विलय करवाने के लिए एक विलय पत्र तैयार करवाया? रियासतें जो थी वो 565 थी, तो अब इनको एक भारत, एक भारत बनाने के लिए एक विलय पत्र तैयार करवाया गया कि अब ये अलग-अलग रियासतें नहीं होंगी, ना ही ये स्वतंत्र होंगी, ये केवल एक भारत में, भारत में इनका विलय किया जाएगा। तो एक पत्र तैयार करवाया गया। तो इसमें सबसे ज्यादा कार्य जो है वह वल्लभ भाई पटेल का है, यानी वल्लभ भाई पटेल को इसका श्रेय जाता है। इसके साथ उनकी सहायता की वीपी मेनन ने। ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये कि जब 15 अगस्त 1947 से पहले अधिकांश रियासतों का विलय के लिए जो विलय पत्र तैयार करवाया गया था वो वल्लभ भाई पटेल के प्रयासों से हुआ था और उनका साथ किसने दिया था? वीपी मेनन ने। कश्मीर पर 1925 ईस्वी में किसका शासन था? तो कश्मीर जो था वो ऐसी रियासत थी जो कि मना कर रही थी उस विलय पत्र के साथ हस्ताक्षर करने के लिए कि हम नहीं करेंगे, हम इसमें नहीं विलय होंगे। तो इस पर शासन जो है वह था महाराजा हरि सिंह का। ठीक है, किसका था? महाराजा हरि सिंह का।
नेक्स्ट है, महाराजा हरि सिंह ने भारतवर्ष में जम्मू कश्मीर का विलय पत्र पर हस्ताक्षर कब किया? तो महाराजा हरि सिंह ने 26 अक्टूबर 1947 को जम्मू कश्मीर का विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया कि हम तो भारत में मिलना चाहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 11, 1950 में भारत के संविधान की किस अनुसूची में जम्मू कश्मीर को शामिल किया गया? तो इसका आंसर है कि संविधान की जो पहली अनुसूची है उसके भाग ख में, ठीक है, उसके भाग ख में जम्मू कश्मीर को शामिल किया गया। नेक्स्ट है 12, हैदराबाद को भारत में विलय के सवाल को सांप्रदायिक समस्या बनाकर किस उग्रवादी ने मुस्लिम सांप्रदायिक संगठन तैयार किया? तो एक हैदराबाद भी था जो कि विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने के इनकार कर रहा था, क्योंकि वहां का जो नवाब था वो एक मुस्लिम था, जनता तो थी हिंदू, वो मिलना चाहती थी भारत में, लेकिन निजाम जो था वह मिलना चाहता था पाकिस्तान में, ठीक है। तो वह भी खिलाफ था कि हैदराबाद जो है उसे हम नहीं विलय विलय पत्र पर साइन नहीं करेंगे। तो वहीं पर एक उग्रवादी जो मुस्लिम सांप्रदायिक का संगठन किया जिसने, वह भी इस चीज को उग्र रूप दे रहा था, उसका नाम था रज्जाकार नामक उग्रवादी। बिल्कुल याद रखना है इसको कि हैदराबाद को भारत में विलय के सवाल को सांप्रदायिक समस्या बनाया किसने? रज्जाकार नामक उग्रवादी ने। इसी ने मुस्लिम सांप्रदायिक संगठन तैयार किया। नेक्स्ट है, हैदराबाद का निजाम किसकी सहायता से हैदराबाद को स्वतंत्र राज्य बनाने के सपने देख रहा था? तो आपको पता है कि अगर आप भारत का मैप देखते हैं तो देखिएगा हैदराबाद बिल्कुल सेंटर से थोड़ा सा नीचे ही है। अगर ये अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देगा तो भारत जो है वो किस तरीके का दिखाई देगा, और बीच में जैसे कश्मीर जो है वो आजकल पहले प्रॉब्लमेटिक था, उसी तरीके से हैदराबाद जो है वो भी समस्या बन जाती। तो जो निजाम था वह हैदराबाद को स्वतंत्र राज्य बनाने के सपने देख रहा था, जो कि मोहम्मद अली जिन्ना की सहायता से। मोहम्मद अली जिन्ना वही थे जो कि पाकिस्तान के जनक माने जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 14, हैदराबाद को भारत में विलय के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कौन सी कार्रवाई की? कि हैदराबाद जो है वह मिलना नहीं चाहता है भारत में, तो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करना चाहता है, लेकिन जनता जो है वो क्या डिमांड कर रही थी कि हम तो भारत में ही मिलेंगे, हम तो भारत में ही शामिल होंगे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को जब कोई रास्ता नहीं दिखा तो उन्होंने भारतीय सेना का जो हमला है वह करवाया, ठीक है, उसे नाम दिया गया ऑपरेशन पोलो का, ठीक है, ऑपरेशन पोलो का नाम दिया गया। तो उसके बाद हैदराबाद का जो निजाम था उसको भी हथियार डालने पड़े।
हैदराबाद का भारत में एकीकरण कब हुआ? 17 सितंबर 1948 को हैदराबाद का भारत में एकीकरण हुआ। तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि हैदराबाद का भारत में एकीकरण कब हुआ, 1948 में। डेट आपको याद रखनी है 17 सितंबर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, जूनागढ़ का भारत में विलय कब हुआ? तो हमने देखा 1947 में तो महाराजा हरि सिंह ने जम्मू कश्मीर का विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया था, यानी कि जम्मू कश्मीर जो था वह भारत में मिल गया। उसके बाद 1947 में हैदराबाद वह भी मिल गया। और जो तीसरा था, तीसरी रियासत जो नहीं मिलना चाहती थी, उसका भारत में विलय हुआ 1948 में। ठीक है, तो डेट आपको याद रहेंगी। क्या था? जम्मू कश्मीर 1947, हैदराबाद 1948 और जूनागढ़ भी 1948। ठीक है, तो हैदराबाद और जूनागढ़ इनकी जो आपको मंथ है वो याद रखना है। सितंबर में तो हुआ था हैदराबाद और फरवरी में हुआ था जूनागढ़। ठीक है, स्वतंत्रता के समय जूनागढ़ का नवाब कौन था? तो जूनागढ़ का नवाब था मोहब्बत खान और हैदराबाद में हमने देखा निजाम था। ठीक है, तो ये समस्या इसलिए भी पैदा कर रहे थे क्योंकि जनता तो हिंदू थी, वो तो कह रही थी हम भारत में ही रहेंगे, पाकिस्तान में नहीं शामिल होंगे, लेकिन ये जो थे नवाब ये मुसलमान थे, तो ये पाकिस्तान में मिलना चाहते थे। जूनागढ़ रियासत का मुख्य मंदिर और जैन तीर्थ कौन सा था? तो जूनागढ़ जो रियासत थी वो बहुत ज्यादा महत्व रखती थी भारत के लिए, क्योंकि यहाँ पड़ता है सोमनाथ मंदिर और जैन तीर्थ गिरनार। तो सोमनाथ मंदिर तो आपको पता है, जब मुगल काल पढ़ा था हमने वहां भी देखा था कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण करने के लिए बहुत सारे मुगल शासकों ने बहुत प्रयास किए थे। ठीक है, तो ये जो ये भारत की एक शोभा ही थी, तो इसलिए जो जूनागढ़ रियासत थी वह कहाँ मिलना चाहती थी? पाकिस्तान में मिलना चाहती थी, लेकिन बाद में यह भी भारत में मिल गई। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि सोमनाथ मंदिर कहाँ पड़ता है, तो आप याद रखेंगे गुजरात के जूनागढ़ जो रियासत थी वहां, और जैन तीर्थ गिरनार भी वहीं पर पड़ता है। गोवा का भारत में विलय कब हुआ? तो गोवा का जो भारत में विलय हुआ वह हुआ 1961 में। कब हुआ? 1961 में। देखिए आप इन प्रश्नों को यहीं पर याद कर लीजिए और दो बार और इस वीडियो को देखेंगे आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगे। जैसे आप एक स्टोरी जो है वो सुनते हैं उसी तरीके से क्वेश्चंस की सीरीज जो है वो अपने माइंड में रखिए, जिससे कि ये आप कभी भी ना भूलें। करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर वन, भारत का राजनीतिक विकास का सेकंड पार्ट। यदि आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले उसको देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो करवाए थे मैंने। और आज हम करने वाले हैं राजस्थान का एकीकरण में जो सात चरण थे उससे रिलेटेड एक एक क्वेश्चन जो है वो हम करेंगे, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हम चल रहे हैं और बुक्स में एक एक पॉइंट जो है वह मैंने इंक्लूड किया है इसमें। वीडियो को बिल्कुल स्टार्टिंग से एंड तक देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, स्वतंत्रता के समय किसे छोड़कर पूरा राजस्थान रियासतों में बटा हुआ था? स्वतंत्रता के समय किसे छोड़कर पूरा राजस्थान जो है वो रियासतों में बटा हुआ था? तो, तो हमें पता था कि स्वतंत्रता के समय भारत में पाँच सौ बासठ रियासतें थीं, जहां तीन जो रियासतें थी कश्मीर, हैदराबाद और जूनागढ़, ये मिलना नहीं चाहती थी भारत में। लेकिन बाद में जो लौह पुरुष थे वल्लभ भाई पटेल, उनके प्रयासों से ये तीनों रियासतें जो थी वो भी मिला दी गई और टोटल पाँच सौ पैंसठ रियासतें जो थी वो शामिल हो गई। उसके बाद जब हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान में उन्नीस रियासतें थी, तो इसमें एक रियासत जो थी वह थी अजमेर मेरवाड़ा, ठीक है। तो अजमेर मेरवाड़ा को छोड़कर पूरा राजस्थान जो है वो रियासतों में बटा हुआ था। तो वो थी देखिए अजमेर मेरवाड़ा, क्योंकि यह केंद्र शासित प्रदेश में शामिल की गई थी। स्वतंत्रता के समय राज्य में कितनी रियासतें थी और कितने ठिकाने थे? तो मैंने आपको बताया कि जो राजस्थान में उन्नीस रियासतें थी उस टाइम, तीन ठिकाने थे और एक केंद्र प्रशासित प्रदेश, यही था वो अजमेर मेरवाड़ा जो कि रियासतों में शामिल नहीं था। चलिए नेक्स्ट है, राजस्थान में भी रियासतों का भारत में विलय किसने करवाया? तो पूरे भारत में रियासतों का पाँच सौ पैंसठ रियासतों का विलय जो है वो भारत में किसने कराया था? वल्लभ भाई पटेल ने। तो उन्हीं ने राजस्थान में भी रियासतों का विलय करवाया, ठीक है, याद रखना है, लौह पुरुष पटेल यानी वल्लभ भाई पटेल। चलिए फोर्थ है, राजस्थान के एकीकरण एवं इसके वर्तमान स्वरूप में आने का कार्य कितने समय में पूरा हुआ? राजस्थान का जो एकीकरण हुआ तो प्रथम चरण से लेकर अंतिम चरण तक वो कार्य पूरा हुआ, लेकिन इसमें कितना समय लगा? तो इसमें लगा आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। याद रखना है बहुत अच्छे से, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन।
नेक्स्ट है फिफ्थ, राजस्थान एकीकरण के सात चरण कौन कौन से थे? तो राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूरा होता है। तो उसमें जो सात चरण थे वो थे, बिल्कुल सीरीज वाइज है, क्रम से हैं ये, मत्स्य संघ, पूर्वी राजस्थान, संयुक्त राजस्थान, वृहत राजस्थान, संयुक्त वृहत राजस्थान और राजस्थान संघ व राजस्थान। क्वेश्चन सिक्स, मत्स्य संघ में कौन कौन से क्षेत्र आते हैं? तो मत्स्य संघ में जो क्षेत्र आते हैं, देखिए अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली व नीमराना का क्षेत्र, ये मत्स्य संघ में आते थे। तो देखिए जो अलवर है उसे मत्स्य संघ की राजधानी बनाया गया था। ये भी आपको याद रखना है कि 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ बनाया गया था। राजस्थान का एकीकरण यहाँ से प्रारंभ होता है और मत्स्य संघ में आते थे अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और नीमराना। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हो, ए बी सी डी, ठीक है, ऐसे याद रखना, ए से अलवर, बी से भरतपुर, सी से करौली और डी से धौलपुर, और एन से आपको नीमराना का क्षेत्र जो है वो याद रखना होगा। और मत्स्य संघ में राजधानी जो है वो अलवर को बनाई गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, मत्स्य संघ कब बना? तो हमने बताया अभी कि 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ बना। क्वेश्चन एट, मत्स्य संघ का उद्घाटन किसने किया व राजप्रमुख और प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? तो जो भी सात चरण थे उनके आपको डेट याद रखनी है, कब वो बना, राजप्रमुख कौन थे और प्रधानमंत्री कौन थे और उद्घाटन किसके द्वारा किया गया। ये आपको याद रहने चाहिए बहुत अच्छे से, क्योंकि यहाँ से लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था, उससे भी पहले क्वेश्चन आया था और इस बार भी यहाँ से एक क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है। मत्स्य संघ का उद्घाटन किया था केंद्रीय मंत्री एन वी गाडगिल ने। गॉडगिल ने राजप्रमुख धौलपुर शासक थे, प्रधानमंत्री शोभाराम थे। ठीक है, एक बार और रिपीट कर देते हैं। मत्स्य संघ 18 मार्च 1948 को बना। अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और नीमराना का क्षेत्र था। अलवर को राजधानी बनाया गया था। उद्घाटन केंद्रीय मंत्री एडवी गॉडगिल ने किया था। राजप्रमुख धौलपुर शासक थे और प्रधानमंत्री थे शोभाराम। चलिए एक चरण हमारा कंप्लीट होता है। आप नोट्स बना रहे हैं तो बिल्कुल नोट्स बनाते जाइए। पूर्वी राजस्थान में नौ कौन सी रियासतें थीं? पूर्वी राजस्थान में नौ कौन सी रियासतें थी? तो दूसरा चरण जो है वो पूर्वी राजस्थान है। इसमें जो रियासतें थी वह थी बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी, झालावाड़, किशनगढ़, शाहपुरा, टोंक। ठीक है, याद रखना है। अगर आप मैप जो है वो जानते हैं, मैप को आपने अच्छे से देखा होगा तो यहाँ भी थोड़ा आप आइडिया लगा सकते हो कि जब हम अलवर, भरतपुर और उसके बाद धौलपुर, यहाँ से जब हम थोड़ा सा नीचे की तरफ आते हैं तो बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी, झालावाड़, किशनगढ़, शाहपुरा, टोंक, ये पूर्वी राजस्थान की नौ रियासतें थी जिसमें कोटा को राजधानी बनाया गया था।
पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन कब हुआ और किसने किया? पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन 25 मार्च 1948 को हुआ था, ठीक है, ये याद रखना है। और उद्घाटन जो है, जो मत्स्य संघ का किया था उन्हीं ने, एन वी गाडगिल ने ही पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन किया था। तो ये बिल्कुल याद रखना अच्छे से कि जिन्होंने मत्स्य संघ का किया था उन्हीं ने पूर्वी राजस्थान का किया था, है ना। और राज प्रमुख जो थे, यहाँ कोटा को राजधानी बनाया था तो राज प्रमुख जो है वो कोटा के ही होंगे। प्रधानमंत्री जो थे वो गोकुल लाल असावा। यहाँ आपको केवल प्रधानमंत्री और पूर्वी राजस्थान की डेट जो है वो याद रखनी है। पूर्वी राजस्थान का उद्घाटन 25 मार्च 1948 एन वी गाडगिल ने किया। राज प्रमुख कोटा के शासक थे, प्रधानमंत्री गोकुल लाल असावा। ये फैक्ट है जो आपको रटने ही होंगे। संयुक्त राजस्थान में किस क्षेत्र को शामिल किया गया? अब है तीसरा चरण, संयुक्त राजस्थान। इसमें शामिल किया गया जो पूर्वी राजस्थान था, पूर्वी राजस्थान यानी बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी, झालावाड़ जो था, उसमें किसको मिलाया गया? उसमें मेवाड़ रियासत जो थी उसको शामिल कर लिया गया, तो बन गया ये संयुक्त राजस्थान। संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन कब और किसने किया? इसका उद्घाटन जो है वो 18 अप्रैल 1948 को जवाहरलाल नेहरू ने किया। राज प्रमुख मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह और प्रधानमंत्री माणिक्य लाल वर्मा को बनाया। अब देखिए, संयुक्त राजस्थान की जब बात की तो उसमें हमने किसको शामिल किया था? मेवाड़ रियासत। तो मेवाड़ रियासत जो थी वो राजस्थान की कोई छोटी मोटी रियासत तो नहीं थी। तो यहाँ पर जो उद्घाटन के लिए किसको बुलाएँगे? जवाहरलाल नेहरू जी को बुलाया गया, ठीक है। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा ये आपको याद करने में आसानी होगी कि जब मेवाड़ रियासत जो इतनी बड़ी रियासत को मिलाया गया तो उद्घाटन जो है वो कोई छोटे व्यक्ति द्वारा नहीं करवाया जाएगा, इसके लिए बुलाया गया था जवाहरलाल नेहरू को 18 अप्रैल 1948 को। राज प्रमुख जो है वो मेवाड़ के महाराणा ही थे और रहेंगे भूपाल सिंह, और प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा थे। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन 13, संयुक्त राजस्थान की राजधानी किसे बनाया गया? तो राजधानी जो थी वो उदयपुर को बनाया गया। किसको बनाया गया? उदयपुर को। क्वेश्चन 14, वृहत राजस्थान कब बना? अब हमने संयुक्त राजस्थान की बात कर ली, सबसे फर्स्ट हमने मत्स्य संघ की बात की, उसके बाद हमने पूर्वी राजस्थान की बात की, फिर संयुक्त राजस्थान बना। अब फोर्थ नंबर पर बनता है वृहत राजस्थान। वृहत राजस्थान कब बना, इसका उद्घाटन किसने किया? तो वृहत राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को बना। कब बना? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को वृहत राजस्थान बना, ठीक है। इसका उद्घाटन जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया। किसने किया वृहत राजस्थान का? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। यहाँ पर आ, लिखना भूल गई हूँ, आप ऐड कर लो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने वृहत राजस्थान का उद्घाटन किया। महाराज प्रमुख भूपाल सिंह, राज प्रमुख मान सिंह और प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15, बृहत राजस्थान में कौन कौन सी रियासतों को मिलाया गया? बृहत राजस्थान में कौन कौन सी रियासतों को मिलाया गया? अब देखिए, बृहत राजस्थान में जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर। याद रखना है कैसे? Triple J B, triple J यानी जयपुर, जे से जोधपुर, जे से जैसलमेर और बी से बीकानेर। तो जयपुर को राजधानी बनाया गया था और जयपुर के जो राजा थे मान सिंह, उनको राजप्रमुख बनाया गया। ठीक है, ये याद रखना है। बृहत राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास, सरदार वल्लभ भाई पटेल उद्घाटन करता, महाराज प्रमुख भूपाल सिंह, राज प्रमुख मान सिंह, प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री और जयपुर को राजधानी। इस वाले में मैं इसलिए जोर दे रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट है, आपको ये भी याद रखना है कि कौन सा चरण जो है उसमें कौन सा बनाया गया था। ठीक है, तो हमने अभी बृहत राजस्थान के बारे में बात कर ली। तो जब यहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया था तो 30 मार्च 30 मार्च को उद्घाटन किया था उन्होंने बृहत राजस्थान का, तो उसी 30 मार्च को राजस्थान दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, याद रखना है 30 मार्च को हम राजस्थान दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट है, संयुक्त बृहत राजस्थान कौन से चरण में बना? बृहत राजस्थान की बात हमने कर ली थी कि वो चौथे चरण में बना था, उसके बाद संयुक्त बृहत राजस्थान जो है वो पांचवें चरण में बना। ये आपको याद रखना है, क्योंकि संयुक्त बृहत राजस्थान इसलिए बनाया, इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो बृहत राजस्थान था उसमें हमने मत्स्य संघ जो था, जो फर्स्ट चरण में बना था, वो हमने उसको किसी में शामिल नहीं किया था, तो वह अलग था बिल्कुल, उसको हमने यहाँ शामिल कर लिया और उसके बाद बना संयुक्त बृहत राजस्थान। नेक्स्ट है, संयुक्त बृहत राजस्थान कब बना? डेट याद रखनी है, 15 मई 1948 को संयुक्त बृहत राजस्थान बना। नेक्स्ट है, अब हमने कितने चरण कर लिए हैं? पांच चरण। ठीक है, संयुक्त बृहत राजस्थान जो है वो पांच चरण में बन चुका है, याद रखना है। संयुक्त बृहत राजस्थान कैसे बना, ये मैंने अभी आपको बताया था कि जो मत्स्य संघ था जो हमने पहले चरण में देखा था वह हमने शामिल नहीं किया था, ना दूसरे में, ना तीसरे में, ना चौथे में। यहाँ हमने शामिल कर लिया बृहत राजस्थान में और ये बना संयुक्त बृहत राजस्थान। इस तरीके से आप बिल्कुल लाइन बाय लाइन याद रखेंगे ना तो ये सातों चरण जो हैं वो बिल्कुल टिप्स पर आपको याद हो जाएंगे। संयुक्त बृहत राजस्थान किसे मंत्रिमंडल में शामिल किया गया? संयुक्त बृहत राजस्थान में किस किसे मंत्रिमंडल में शामिल किया गया? तो यहाँ पर शोभाराम कुमावत को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, राजस्थान संघ कब बना? राजस्थान संघ कब बना? तो यह बना छठवें चरण में। छठवें चरण में 26 जनवरी 1950 को राजस्थान संघ बना। अब राजस्थान जो था वो अपने स्वरूप में आ गया था। कौन से चरण में? छठवें चरण में, 26 जनवरी 1950 को।
जब हम मनाते हैं गणतंत्र दिवस। तो याद रखना है, गणतंत्र दिवस की जो डेट है 26 जनवरी 1950, उसी को राजस्थान संघ जो है वो बना। नेक्स्ट है, राजस्थान संघ में किस क्षेत्र को शामिल किया गया? तो जो संयुक्त वृहत राजस्थान था, जो हमारा पांचवा चरण था, इसमें हमने सिरोही जो है उसको मिलाया, ठीक है, क्योंकि सिरोही के जो लोग थे वो कह रहे थे कि हम राजस्थान में मिलना चाहते हैं। जब स्वतंत्रता से पहले जब एकीकरण हो रहा था उस समय की बात है कि संयुक्त वृहत राजस्थान में किसको मिलाया गया? सिरोही को मिलाया गया, लेकिन आबू देलवाड़ा को छोड़कर, क्योंकि क्योंकि आपको पता है कि आबू और देलवाड़ा जो है वो बम्बई रियासत में था, ठीक है। उस समय बम्बई जो था वो ब्रिटिश प्रांत में था, सॉरी रियासत में नहीं था, ब्रिटिश प्रांत में था, क्योंकि प्रांतों में बांट रखा था अंग्रेजों ने। तो आबू देलवाड़ा जो है वह आता था गुजरात की साइड, आपने अगर मैप देखा होगा गुजरात की साइड। तो हमारे जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे वो गुजराती थे, तो वो उनका था कि आबू देलवाड़ा जो है वो गुजरात में शामिल हो। इस वजह से संयुक्त वृहत राजस्थान के अंदर सिरोही को तो मिला दिया गया, लेकिन आबू देलवाड़ा को नहीं मिलाया गया। नेक्स्ट है, वर्तमान राजस्थान का निर्माण कब हुआ? अब राजस्थान का जो लास्ट चरण था, जब राजस्थान जो है वो बनकर तैयार हुआ, यानी उसका एकीकरण जो है वो पूरा हुआ, तो वर्तमान राजस्थान का निर्माण हुआ सातवें चरण में। यहाँ ये वर्ड जो है आबू, ये नहीं है, सातवें चरण में वर्तमान राजस्थान का निर्माण हुआ। नेक्स्ट है, राजस्थान के एकीकरण के सातवें चरण में आबू और देलवाड़ा को किस समिति की सिफारिश पर राजस्थान में मिलाया गया? तो जो आबू और देलवाड़ा को हमने छोड़ दिया था छठवें चरण में, सिर्फ सिरोही को मिलाया गया था, लेकिन फिर भी जनता जो थी वो राजस्थान में मिलना चाहती थी। तो इसके लिए एक समिति का आयोजन किया गया जिसमें फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग द्वारा आबू और देलवाड़ा को भी यहाँ शामिल कर लिया गया। तो यहाँ ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको नोट कर लो कि राजस्थान के एकीकरण का जो सातवां चरण है उसमें आबू और देलवाड़ा को मिला लिया गया, लेकिन किस समिति की सिफारिश पर? फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग द्वारा इसे मिलाया गया। राजस्थान का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो ये एकीकरण जो सातवां चरण है 1 नवंबर 1956 को पूरा हुआ। तो जो एकीकरण का जो प्रारंभ था वो मत्स्य संघ से हुआ था, और मत्स्य संघ कब बना था? 18 मार्च 1948, यानी 18 मार्च 1948 से लेकर 1 नवंबर 1956 तक राजस्थान का एकीकरण जो है वो पूरा हो जाता है। और इसमें जो लगने वाला समय था वो भी हमने देखा था कि इसमें जो समय कितना लगा था, 8 वर्ष 7 माह 14 दिन।
क्वेश्चन 26, 1 नवंबर 1956 में राजस्थान के प्रथम राज्यपाल के रूप में शपथ किसे दिलाई गई? तो राज्यपाल के रूप में जो शपथ है वो दिलाई गई गुरुमुख निहाल सिंह। याद रखना है, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल थे गुरुमुख निहाल सिंह, क्योंकि पहले राजप्रमुख होते थे तो वो पद जो है वो समाप्त हो गया। ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट है, भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश को अलग राज्य की मांग हेतु किस व्यक्ति ने सबसे पहले आमरण अनशन किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश को एक अलग राज्य की जो मांग है वो करने वाले थे श्री रामोलू। ठीक है, ये याद रखना है, इन्होंने सबसे पहले आमरण अनशन किया था अक्टूबर 1952 में, और इसी आमरण अनशन के दौरान इनकी मृत्यु भी हो गई थी। तो आंध्र प्रदेश की जो मांग है वो करने वाले थे श्री रामोलू, कब की थी? उन्नीस सौ बावन में। नेक्स्ट है, आंध्र प्रदेश राज्य की स्थापना कब की गई और भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कब बना? तो उन्नीस सौ बावन में मांग की गई थी और उन्नीस सौ तिरपन, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में स्थापना की गई आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश जो है वो भाषा के आधार पर पहला राज्य बना था, ये याद रखने वाली बात है। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। ठीक है, तो जब मांग की क्वेश्चन आए कि आंध्र प्रदेश की जो मांग है वो कब की गई थी, तो उन्नीस सौ बावन। स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ तिरपन। भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो ये वही राज्य पुनर्गठन आयोग है जिसने हमने पढ़ा था कि आबू और देलवाड़ा को शामिल कर लिया गया था राजस्थान संघ में। तो उसी राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष जो है वो उन्नीस सौ तिरपन में बनाया गया था जस्टिस फजल अली। किसे बनाया गया था? जस्टिस फजल अली। उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन विधेयक के पास होने पर कितने राज्य बने? तो देखिए उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन विधेयक के आधार पर चौदह राज्य बने थे और छह केंद्र शासित प्रदेश थे। जो आज हम पढ़ते हैं ना अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश, तो उन्नीस सौ छप्पन में जब राज्य पुनर्गठन विधेयक पास हुआ तो उस वक्त चौदह राज्य बने और छह केंद्र शासित प्रदेश बने। और किस आधार पर बने थे ये? भाषाई आधार पर। नागालैंड राज्य कब बना? नागालैंड जो है वो उन्नीस में राज्य बना। मिजोरम राज्य का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ सतासी में मिजोरम राज्य का गठन किया गया। नेक्स्ट है, मेघालय राज्य का गठन कब हुआ? तो जो पूर्वोत्तर राज्य हैं हम उनकी बात कर रहे हैं। मेघालय राज्य का गठन हुआ उन्नीस सौ बहत्तर में।
नेक्स्ट है, अरुणाचल प्रदेश राज्य कब बना? अरुणाचल प्रदेश बना उन्नीस सौ सत्तासी में। मिजोरम राज्य भी उन्नीस सौ सत्तासी में बना था और अरुणाचल प्रदेश राज्य का गठन भी उन्नीस सौ सत्तासी में ही हुआ था। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, पंजाब हरियाणा राज्य का गठन कब हुआ? पंजाब हरियाणा का गठन जो है वह हुआ राज्य का उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में और जो चंडीगढ़ थी वो इनकी संयुक्त राजधानी बनाई गई। नेक्स्ट है, सिक्किम को किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य बनाया गया? यह छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा राज्य बना। कौन? सिक्किम। 2000 में मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश, बिहार से कौन से राज्य अलग बनाए गए? देखिए 2000 ईस्वी में मध्य प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से और बिहार से कौन से राज्य बने? मध्य प्रदेश से बना छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड, बिहार से झारखंड, जिसमें छत्तीसगढ़ की जो राजधानी थी वो रायपुर बनाई गई, उत्तराखंड की देहरादून और झारखंड की रांची। नेक्स्ट है 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग कौन सा अलग राज्य बना? अब आंध्र प्रदेश जो है वो सबसे पहला राज्य था जो भाषाई आधार पर राज्य का दर्जा जिसे मिला था, लेकिन 2014 में आंध्र प्रदेश से भी अलग होकर एक राज्य बनाया गया और वो राज्य था तेलंगाना। तो ये था आपका अंतिम प्रश्न और आपका जो नाइन्थ क्लास का पॉलिटी का फर्स्ट चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर टू, भारत का संविधान। तो ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा क्योंकि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग अगर आपने इस चैप्टर को नहीं देखा, समझ लीजिए कि आपका एक या दो मार्क्स जो हैं वो आपने मिस कर दिए, क्योंकि भारत का संविधान में से हर बार प्रश्न जो है वो आपको एग्जाम में देखने को मिलता ही है। तो ये चैप्टर जो है वो देखिए नाइन्थ क्लास के चल रहे हैं, नोट्स के रूप में अगर आप इन्हें ले रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखना है क्योंकि तभी आपको इसका बेनिफिट मिल पाएगा। आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करिए, वरना आप स्टार्टिंग में ही इसे ना देखें, क्योंकि जब अगर आप इसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको चीज़ पूरी पता होनी चाहिए। और देखिए मैंने आप लोगों का जो टेस्ट लिया था संपूर्ण क्लास सेवन्थ का, तो इसमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला है। सभी बच्चों ने बहुत मेहनत की है और इससे पता लगता है कि आप लोग वीडियो को बहुत अच्छे से देखते हो, वाकई में आप लोग पढ़ाई जो है वो कर रहे हो और आपका सिलेक्शन जो है वो होगा। फर्स्ट है, भारत के संविधान में लोकतंत्र की शक्ति जो है वो किसमें निहित है? भारत के संविधान में लोकतंत्र में की शक्ति किसमें निहित है? तो लोकतंत्र की शक्ति निहित है जनता में, ठीक है, जनता में निहित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्वेश्चन जो है वो वन बाय वन एक दूसरे से रिलेट है, संबंधित है, तो बिल्कुल एक को भी आप मिस नहीं करेंगे, एक को मिस करेंगे तो आपको बात समझ में नहीं आएगी। क्वेश्चन टू है, भारत का संविधान कैसा है? भारत का संविधान कैसा है? भारत का संविधान निर्मित है और लिखित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, इंग्लैंड का संविधान कैसा है? इंग्लैंड का संविधान कैसा है? तो हम पहले भी कर चुके हैं ये कि इंग्लैंड का संविधान जो है वो अलिखित है, वह विकसित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, संविधान निर्माण की मांग महात्मा गांधी ने कब की थी? संविधान निर्माण की मांग जो है वो महात्मा गांधी ने कब की थी? तो इसका आंसर है 1922 ईस्वी में। तो यहाँ से प्रारंभ हो जाता है संविधान निर्माण के बारे में जो भी कार्य हैं वो यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं। अब संविधान निर्माण की मांग सबसे पहले कौन कर रहे हैं? महात्मा गांधी 1922 ईस्वी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीयों के संविधान निर्माण की मांग को अंग्रेजों ने कब स्वीकार किया? तो 1922 में महात्मा गांधी ने संविधान निर्माण की मांग की, तो अंग्रेजों ने यह स्वीकार किया अगस्त प्रस्ताव के द्वारा 1940 ईस्वी में। कब किया? अगस्त प्रस्ताव के द्वारा 1940 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट है, मार्च 1946 में सरकार ने एक तीन सदस्यीय आयोग भारत भेजा, जिसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं कैबिनेट मिशन। बहुत ज्यादा अच्छे से याद रखना है, कैबिनेट मिशन का संबंध किससे है? संविधान सभा से है, ठीक है। तो मार्च 1946 में जब उन्हें पता लगा सर, अंग्रेजी सरकार को, तो उन्होंने एक तीन सदस्यीय आयोग जो है वो भारत भेजा, कैबिनेट मिशन को। नेक्स्ट है, किस योजना से भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ जिसने भारतीय संविधान का निर्माण किया? तो जो मांग की गई थी संविधान के निर्माण की, तो उसके लिए कैबिनेट मिशन जो वो चलाया गया था, यानी कैबिनेट मिशन को भारत भेजा गया था। तो इसी योजना के तहत भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ, ठीक है। कैबिनेट मिशन योजना के तहत भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, किस अधिनियम के तहत भारतीय प्रांतों में संविधान सभाओं का गठन किया? किस अधिनियम के तहत? तो यह अधिनियम था भारत शासन अधिनियम 1935। कौन सा था? भारत शासन अधिनियम 1935। तो देखिए संविधान सभा के लिए कौन सी योजना थी जिसने संविधान सभा का गठन किया था? वो थी कैबिनेट मिशन योजना। और किस अधिनियम के तहत भारतीय प्रांतों में संविधान सभाओं का गठन किया गया? तो वो था भारत शासन अधिनियम 1935। अब आप कैबिनेट मिशन योजना और भारत शासन अधिनियम 1935 ये आप एक ही जगह लिखिएगा, क्योंकि कई अधिनियम जो हैं वो आते हैं, कई योजनाएं आती हैं तो हम भूल जाते हैं। तो आपको याद रखना है कि वही बात है भारत शासन अधिनियम 1935, वही हमने देखा था कि कैबिनेट मिशन की योजना के तहत ही भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ था। तो ऐसे आप याद रख पाएंगे। नेक्स्ट है, संविधान सभा का निर्वाचन में प्रांतों में कितने लोगों पर संविधान सभा एक सदस्य होना निर्धारित किया गया? अब इस संविधान सभा के लिए सदस्य होने चाहिए, तो इसके लिए प्रांतों में 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति, 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति जो है वो निर्धारित किया गया कि ये 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति है वो जाएगा संविधान सभा का सदस्य बनने के लिए। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन 10, बहुत ही अच्छे से मैं आपको क्लियर कर रही हूँ एक एक लाइन, जिससे कि आप इन्हें रटने की बजाय इनको समझिए, क्योंकि अगर समझ लेंगे आप तो ये बहुत लंबे टाइम तक आपको याद रहेंगे। संविधान सभा में राजस्थान से कितने सदस्य भेजे गए? अब इस आंसर में जो है वो कंफ्यूजन रहता ही है, लेकिन देखिए मैंने बहुत अच्छे से पता करके और फिर मैंने इस आंसर को निकाला है। Rbse की बुक में भी गलत प्रिंट है। संविधान सभा में राजस्थान से 12 सदस्य जो है वो भेजे गए थे, याद रखना है 12 सदस्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन 11, संविधान सभा की कुल संख्या कितनी निर्धारित की गई? संविधान सभा की कुल संख्या कितनी निर्धारित की गई? 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति जो है वो भेजा जाएगा संविधान सभा में। उसके बाद कुल संख्या जो है वो निर्धारित की गई दो सौ छियानवे सदस्य ब्रिटिश प्रांतों से और तिरानवे सदस्य देसी रियासतों से। तो इन दोनों को आप मिला लेंगे तो कुल संख्या जो है वो आपको पता चल जाएगी। तो संविधान सभा की कुल संख्या जो है वो ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ छियानवे और तिरानवे सदस्य देसी रियासतों से, और इन देसी रियासतों में से भी बारह सदस्य जो थे वो हमारे राजस्थान से थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, जुलाई 1946 को संविधान सभा के कितने सदस्यों के लिए चुनाव हुए? अब कितने सदस्यों के लिए चुनाव हुए? देखिए दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए चुनाव हुए। अब आप कहेंगे कि जो देसी रियासतें थी वहां से सदस्यों को चुनाव क्यों नहीं हुआ इस सभा में? क्योंकि देखिए वहां चुनाव नहीं, वहां तो मनोनयन हुआ, यानी कि वहां जो भी रियासतें थी, जो भी रियासतें तय की गई थी, उनमें से एक एक सदस्य जो है वो मनोनयन के द्वारा संविधान सभा में भेजा गया। और जो दो सौ छियानवे ब्रिटिश प्रांतों से थे इनका क्या हुआ? चुनाव हुआ। नेक्स्ट है, भारत देश का सांप्रदायिक आधार पर विभाजन किस योजना से हुआ? तो संविधान सभा का निर्माण जो है उसकी प्रक्रिया पहले चल रही थी, उसके बाद भारत देश का सांप्रदायिक आधार पर विभाजन हुआ, भारत पाकिस्तान अलग हुए। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की जो माउंटबेटन योजना है इसके आधार पर भारत देश का सांप्रदायिक आधार पर यानी कि धर्म के आधार पर विभाजन हुआ, पाकिस्तान अलग हुआ और भारत अलग हुआ। ठीक है, तो ये कौन सी योजना थी? माउंटबेटन योजना। नेक्स्ट है, संविधान सभा की पुनर्गठन में अंतिम रूप में कितने सदस्यों ने भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर किए? तो देखिए हर क्वेश्चन जो है वो दूसरे क्वेश्चन से रिलेट है, संबंधित है। पिछला क्वेश्चन अगर आपको नहीं देखा है तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी समझ में नहीं आएगा। बिल्कुल स्टोरी टाइप ही मैं क्वेश्चन बनाती हूँ जिससे कि आपको याद रखने में आसानी हो। संविधान सभा के पुनर्गठन में अंतिम रूप में कितने सदस्यों ने भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर किए? तो इसका आंसर है दो सौ चौरासी सदस्य, क्योंकि जो बाकी दो सौ छियानवे थे उसमें से आप दो सौ चौरासी घटा दीजिए तो बाकी सदस्य जो है वो पाकिस्तान चले गए थे। अंतिम रूप से हस्ताक्षर जो है वो दो सौ चौरासी सदस्यों ने किए।
चलिए नेक्स्ट है, एकमात्र कौन सी रियासत थी जिसका कोई प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल नहीं हुआ? तो यदि आपने चैप्टर वन देखा है नाइन्थ क्लास का तो आप इसका आंसर बहुत अच्छे से दे पाओगे। तो वो रियासत थी हैदराबाद, ठीक है, वो रियासत थी हैदराबाद, जो कि ऐसी रियासत थी जिसका कोई प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल नहीं हुआ। आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है कि किसके प्रयासों से हैदराबाद, किसके प्रयासों से हैदराबाद जो रियासत थी उसका विलय भारत में किया गया? तो किसके प्रयासों से किया गया? हम पिछली कक्षा में ये कर चुके हैं बहुत अच्छे से। क्वेश्चन 16, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब और अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई और अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? तो जो सबसे पहली बैठक है वो 9 जनवरी 1946 को होती है और अस्थायी अध्यक्ष जो है वो सच्चिदानंद सिन्हा को चुना जाता है, क्योंकि वो सबसे बुजुर्ग थे वहां पर, तो उन्हें ही अध्यक्ष जो है वो चुना गया। लेकिन कैसे? अस्थायी, ये आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, संविधान सभा की दूसरी व स्थायी बैठक कब हुई व अध्यक्ष किसे चुना गया? तो पहली बैठक जो होती है वहां पर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया और दूसरी बैठक जो होती है वहां डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष जो है वो चुना गया। ये आपको याद रखना है, जो स्थायी अध्यक्ष जो है वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया और डेट है 11 दिसंबर 1946। ठीक है, याद रखना है, 9 दिसंबर 1946 अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा, 11 दिसंबर 1946 स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट है, संविधान सभा के वैधानिक सलाहकार कौन थे? <clears throat> संविधान सभा के वैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संविधान सभा के लिए जो निर्माण किया गया, संविधान सभा का जो संविधान बनकर तैयार हुआ, तो उसके लिए सब कोई ना कोई तो सलाह देगा। तो जो वैधानिक रूप से जो सलाहकार थे वो थे B N Rao. B N Rao जो थे वो वैधानिक सलाहकार थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने रखा? संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने रखा, जिसे हम उद्देशिका के नाम से जानते हैं, प्रस्तावना के नाम से जानते हैं, वही है उद्देश्य प्रस्ताव। तो यह रखा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946। देखिए बिल्कुल याद रखिए, 9 दिसंबर अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे सच्चिदानंद सिन्हा, पहली बैठक थी। दूसरी बैठक जो है वो हो रही है 11 दिसंबर 1946 को, जिसमें राजेंद्र प्रसाद जी को स्थायी अध्यक्ष चुना गया। उसके बाद दो दिन बाद ही देखिए 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव रखा। कहां पर रखा? संविधान सभा में। उद्देश्य प्रस्ताव पारित कब हुआ? अब 13 दिसंबर को रखा और यह 22 जनवरी 1946 को पारित हुआ।
नेक्स्ट है, संविधान सभा में सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन कब किया और अध्यक्ष कौन थे? सबसे पहले उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया, अब प्रारूप यानी इसका प्रारूप जो है वो तैयार किया गया, इसका ड्राफ्ट तैयार किया गया कि संविधान सभा में क्या-क्या जो चीजें हैं वो शामिल होंगी, कौन-कौन से अधिकार, कौन-कौन से कर्तव्य, कौन-कौन से जो निर्देश निर्देश हैं वो सभी शामिल किए जाएंगे। तो एक प्रारूप तैयार किया जाएगा। तो संविधान सभा में सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन जो है वह किया गया 1947 में, ठीक है। अब 1946 तक हमने देखा कि उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो पारित हुआ। उसके बाद प्रारूप समिति जो है वो 1947 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो इसके अध्यक्ष रहे। तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष, ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22, प्रारूप समिति का क्या कार्य था? क्या कार्य था इसका? इसका कार्य था संविधान का प्रारूप यानी ड्राफ्ट तैयार करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? तो भाई जिसने संविधान का ड्राफ्ट तैयार किया है, जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष हैं, वही तो संविधान सभा के जनक कहलाएंगे। तो हम सब जानते हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं वो भारतीय संविधान के जनक कहे जाते हैं। नेक्स्ट है 24, भारत का संविधान बनकर कब तैयार हुआ या संविधान अंगीकृत अधिनियम और आत्मर्पित पारित कब हुआ? ठीक है, ये सभी शब्द जो है वो आपको एग्जाम में मिलते हैं तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर पूछा जाए कि अंगीकृत कब हुआ, पूछा जाए आत्मर्पित कब हुआ, पूछा जाए पारित कब हुआ, एक ही डेट है, याद रखना है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ठीक है, क्या याद रखना है आपको? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट है संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई? ठीक है, पहली बैठक 9 दिसंबर को हुई थी, उसके बाद अब अंतिम बैठक जो है वो होती है 24 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, अब ये लागू कब हुआ? हमने अभी देखा था कि वो पारित कब हुआ था, ठीक है, पारित हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को और लागू होता है 26 जनवरी 1950 को। जब संविधान सभा की अंतिम बैठक होती है उसी के 24 जनवरी को अंतिम बैठक होती है और 26 जनवरी को ये लागू हो जाता है। नेक्स्ट है मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? मूल संविधान यानी जब संविधान बना था तब अनुसूचियां कितनी थी? तो उसमें 8 अनुसूचियां थी, 22 भाग थे, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 28, संविधान की आत्मा, सार और इनको समझनो, समझने की कुंजी किसे कहा जाता है? संविधान की आत्मा, सार और इनको समझने की कुंजी किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा जो हमारी प्रस्तावना है, उद्देशिका है, इसे ही संविधान की आत्मा, सार और इनको समझने की कुंजी कहा जाता है। और हमें पता है कि 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था।
नेक्स्ट है, संविधान ने राष्ट्रीय ध्वज को कब बना, कब अपनाया? तो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। नेक्स्ट है थर्टी, संविधान ने राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान को कब स्वीकार किया गया? तो ये भी आपसे पूछे जाएंगे। जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान को स्वीकार किया गया। तो देखिए यहाँ पर जो अंतर है वो क्या था, यहाँ पर भी गलतियां एग्जाम में हो जाती हैं। जो राष्ट्रीय ध्वज है वो तो हमने 1947 को अपनाया, ठीक है, उसके बाद जो राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान है वो 1950 में, जब संविधान जो है वो तैयार हो गया था। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम राष्ट्रपति किसे निर्वाचित किया गया और शपथ कब ली गई? तो पहले राष्ट्रपति जो है वो संविधान सभा लागू होते ही राष्ट्रपति बने, उनका निर्वाचन हुआ, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति बनाया गया। 26 जनवरी 1950 को उन्होंने शपथ ली। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान को बनने में कितना समय लगा? तो देखिए भारतीय संविधान को बनने में काफी टाइम लगा था, तो 9 दिसंबर 1946 को यहाँ से स्टार्टिंग होती है संविधान के बनने की जो प्रक्रिया है। उसके बाद 24 जनवरी 1950, ठीक है, अंतिम बैठक हुई थी। तो इसमें लगे दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी थ्री, किसने कहा कि मैं महसूस करता हूं कि संविधान चाहे कितना भी अच्छा क्यों ना हो, यदि वे लोग जिन्हें संविधान को अमल में लाने का काम सौंपा जाएगा वे खराब निकले तो निश्चित रूप से संविधान भी खराब सिद्ध होगा। तो ये कथन किसके थे कि भाई संविधान को अमल में लाने का काम सौंपा जाएगा जिन लोगों पर, जिन नेताओं पर, अगर वही खराब निकलेंगे तो संविधान भी खराब सिद्ध होगा। तो ये कथन जो है वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के। नेक्स्ट है कथन जो है वो भी एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। यदि लोग जो चुनकर आएंगे योग्य, चरित्रवान, ईमानदार हुए तो वे दोषपूर्ण संविधान को भी सर्वोत्तम बना देंगे, और यदि उनमें गुणों का अभाव हुआ तो संविधान देश की कोई मदद नहीं कर सकता। तो ये शब्द कहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। तो ये बुक में बहुत अच्छे से दिया हुआ है, दोनों की जो कोटेशन है वो आप याद रखिएगा, दोनों के कथन याद रखिएगा। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, विश्व का सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? तो हमें पता है कि भारत का संविधान जो है वही है सबसे बड़ा संविधान। नेक्स्ट है, किस देश में राज्यों के अपने अलग-अलग संविधान के कारण सबसे छोटा संविधान है? तो देखिए किस राज्य, किस देश का है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो है उसका सबसे छोटा संविधान है। क्यों? क्योंकि जो देश है उसका संविधान और राज्यों के भी अपने अलग-अलग संविधान है, तो संविधान जो है वो छोटा हो जाता है। नेक्स्ट है थर्टी सेवन, विश्व का सबसे पहला, पहला लिखित संविधान किस देश का माना जाता है? तो अमेरिका का संविधान जो है सबसे पहला लिखित संविधान है।
ये याद रखना है। और सबसे छोटा है ये भी याद रखना है, क्योंकि यहाँ पर देश का अलग है और राज्य जो है उनका संविधान अलग है। तो सबसे बड़ा संविधान भारत का है, लेकिन सबसे पहला अमेरिका का। जिस संविधान के द्वारा संघ सरकार एवं राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का बंटवारा हो उसे कौन सी व्यवस्था कहेंगे? अब ये क्वेश्चन जो है वो आपको लर्न ही हो गया होगा, क्योंकि कई बार मैंने इसका आंसर बताया है कि जिस संविधान के द्वारा संघ सरकार यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच शक्तियों का बंटवारा हो उस व्यवस्था को कहते हैं हम संघात्मक व्यवस्था। यदि संघ और राज्य में विवाद हो, यदि केंद्र और राज्य में किसी बात को लेकर विवाद हो जाए तो उसे सुलझाने का अधिकार किसे है? तो उसे है स्वतंत्र न्यायपालिका को इसका अधिकार है। नेक्स्ट है फोर्टी, भारत की कार्यपालिका अर्थात प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद अपने कार्यों एवं कार्य कार्यकाल के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? ठीक है, तो देखिए अब ये कीवर्ड जो है वो आपको समझ में आते होंगे, क्योंकि हम पिछली कक्षाओं में इतनी बार इन चीजों को कर चुके हैं कि भाई भारत की कार्यपालिका जैसे ही वर्ड आता है आप समझ जाएँगे कि हम प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की बात कर रहे हैं, यहाँ राष्ट्रपति भी शामिल होते हैं। तो भारत की कार्यपालिका किसके प्रति उत्तरदायी होती है? आंसर है व्यवस्थापिका अर्थात संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 41, भारत की संसदीय शासन व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो जो संसद की शासन व्यवस्था है वो किस देश से ली गई है? यह ली गई है ब्रिटेन से। नेक्स्ट है क्वेश्चन 42, संविधान की व्याख्या व सुरक्षा करने का अधिकार किसे है? संविधान की व्याख्या करने का और सुरक्षा करने का अधिकार किसे है? तो इसकी व्याख्या जो है वह करते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय जो है उसे अधिकार है संविधान की व्याख्या करने का और इसका सुरक्षा करने का अधिकार प्राप्त है। नेक्स्ट है 43, प्रारंभ में मताधिकार की न्यूनतम आयु कितनी थी? जो वोट देने की जो आयु थी वो कितनी थी पहले? अब तो हमें पता है कितनी है, लेकिन पहले 21 वर्ष जो है वह आयु निर्धारित की गई थी, वर्तमान में क्या है 18। तो ये था आपका अंतिम प्रश्न। यहाँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आया, आया होगा कि हमारा संविधान जो है वो कहाँ से स्टार्टिंग होती है और कब बनकर तैयार होता है और किस तरीके से कितनी मेहनत से बनकर तैयार हुआ। तो ये चैप्टर जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब देखिए आपको अगर ये चैप्टर समझ में आ गया तो इसके बाद जो हम करेंगे वो सभी चैप्टर जो है वो भी समझ में आते जाएँगे। तो इसीलिए मैं बार-बार कहती हूँ कि वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि बिल्कुल अच्छे तरीके से जैसे एक कहानी चलती है उस तरीके से हमने क्वेश्चन आंसर सीरीज को कंप्लीट किया है। करने वाले हैं भारत का संविधान जो नाइन्थ क्लास का सेकंड चैप्टर है उसका सेकंड पार्ट। आज आपका ये चैप्टर है कंप्लीट हो जाएगा। उससे पहले जो लास्ट वीडियो में हमसे दो मिस्टेक हुई थी उनको आप करेक्ट कर लीजिए, क्योंकि कंफ्यूजन जो है वो होता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि आपके एग्जाम में आते ही हैं। सबसे पहले संविधान सभा के जो अस्थायी अध्यक्ष जो हैं वो सच्चिदानंद सिन्हा जी को चुना गया था 9 दिसंबर 1946 को। 11 दिसंबर 1946 को स्थायी अध्यक्ष चुने गए थे राजेंद्र प्रसाद जी को। 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव लेकर आए जवाहरलाल नेहरू जी। 22 जनवरी 1947 को उद्देश्य प्रस्ताव पारित हुआ। तो ये आप करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए आज की क्लास में स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, मौलिक अधिकारों का दुरुपयोग ना हो इसलिए कौन सी व्यवस्था की गई है? जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं जो छह, तो उनका दुरुपयोग ना हो इसलिए कौन सी व्यवस्था की गई है? तो पॉलिटी की जो लैंग्वेज है उसमें कहा जाता है इसे युक्ति युक्त प्रतिबंध की व्यवस्था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड, मौलिक अधिकार, सार्वभौमिक मताधिकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, महाअभियोग और न्यायिक पुनरावलोकन, यह धारणा कहाँ से ली गई है? यह धारणा हमने किस देश से ली गई है? तो मौलिक अधिकार के बारे में तो हम जानते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमने उस देश से सार्वभौमिक मताधिकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, महाअभियोग और न्यायिक पुनरावलोकन की धारणा भी ली है। तो वो देश है अमेरिका। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्ड, संसदीय प्रणाली की धारणा किस देश से ली गई है? संसदीय प्रणाली की जो धारणा है वो किस देश से ली गई है? यूनाइटेड किंगडम यूके से ली गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, मूल कर्तव्य समाजवाद किस देश से लिए गए हैं? मूल कर्तव्य समाजवाद किस देश से लिए गए हैं? यह लिए गए हैं सोवियत संघ रूस से लिए गए हैं। तो हम जानते हैं कि मौलिक अधिकार हमारे लिए गए हैं अमेरिका से और मूल कर्तव्य लिए गए हैं सोवियत संघ रूस से। ये तो आपको बिल्कुल याद ही रहने चाहिए। इसके अलावा जो और भी पूछ लिए जाते हैं कि समाजवाद की जो धारणा है वो हमने किस देश से ली है? सोवियत संघ से ली है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, गणतंत्रीय स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का सिद्धांत यह किस देश से लिया गया है? तो हम अपनी प्रस्तावना में पढ़ते हैं ये। तो ये जो शब्द है गणतंत्रीय स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का सिद्धांत, ये हमने लिए हैं फ्रांस से। क्वेश्चन फाइव सिक्स, आपातकालीन प्रावधान किस देश से लिए गए हैं? आपातकालीन प्रावधान लिए गए हैं जर्मनी से। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, भारतीय संविधान ने नीति निर्देशक तत्व, जो राज्य के लिए नीति निर्देशक तत्व हैं, और राष्ट्रपति का निर्वाचन, यह हमने किस देश से लिया है? तो इसका प्रावधान लिया गया है आयरलैंड से। याद रखिएगा कि मौलिक अधिकार अमेरिका से, मौलिक कर्तव्य जो है वो सोवियत संघ यानी रूस से, नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से। ये तो बिल्कुल आपको रटे होने चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, भारतीय संविधान में प्रस्तावना को किस देश से लिया गया है? तो देखिए हमारी जो प्रस्तावना है, उद्देशिका है, उसे लिया है अमेरिका से।
क्वेश्चन नाइन, भारतीय संविधान में प्रस्तावना उद्देशिका की भाषा को किस देश से लिया गया है? तो देखिए जो प्रस्तावना है वह हमने ली है अमेरिका से, लेकिन इसकी जो भाषा है वो हमने ली है ऑस्ट्रेलिया से। क्वेश्चन टेन, गांधी जी ने पोस्ट डेटेड चेक किसे कहा? गांधी जी ने पोस्ट डेटेड चेक किसे कहा? तो इसका आंसर है क्रिप्स प्रस्ताव, इसे कहा गांधी जी ने post dated cheque. Question 11, मार्च 1946 में सरकार ने एक तीन सदस्यीय आयोग कैबिनेट मिशन जो कि संविधान सभा के निर्माण के लिए आया भारत भेजा, उन सदस्यों के नाम लिखिए। तो उनमें जो मुख्य सदस्य थे वो कौन थे? जो तीन सदस्य थे तो उनमें नाम देखिए, लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, ये तो अध्यक्ष थे कैबिनेट मिशन के, स्टैनफोर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर। ठीक है, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो तीन सदस्यीय आयोग भारत आया था कैबिनेट मिशन का, तो उनमें तीन सदस्यों के नाम कौन थे? Lord Pethick Lawrence, Stafford Cripps और A B Alexander. Question number twelve, कितने मूल अधिकारों को हमारी भावना के साथ किया गया वादा तथा सभ्य विश्व के साथ की गई संधि कहा है? तो यह लाइन किसकी है, यह कथन किसके हैं कि मूल अधिकारों को हमारी भावना के साथ किया गया वादा तथा सभ्य विश्व के साथ की गई संधि है? तो यह कहा है डॉक्टर एस राधा कृष्णन ने। नेक्स्ट है थर्टीन, मौलिक अधिकारों का वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो देखिए ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि यह जो मौलिक अधिकार हैं उनका वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो यह है भाग तीन अनुच्छेद 12 से 35 तक हमारे मौलिक अधिकारों का वर्णन है। बिल्कुल याद रखिए, भाग तीन अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक हमारे मौलिक अधिकारों का वर्णन है भारतीय संविधान में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 14, मूल रूप से संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? तो यहाँ पूछा है संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे, ऐसा नहीं पूछा है, नहीं तो इसका आंसर होता छह। यहाँ पूछा है मूल रूप से, मूल रूप से संविधान में हमारे सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन इसमें से एक अधिकार संपत्ति का मौलिक अधिकार जो है उसे हटाकर उसे कानूनी अधिकार दे दिया गया। अब हमारे पास कितने हैं? छह मौलिक अधिकार, और मूल रूप से कितने थे? सात। नेक्स्ट है क्वेश्चन 15, संपत्ति के मौलिक अधिकार को मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटाकर कानूनी अधिकार किस संशोधन के अनुसार किया गया? तो यह किया गया चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत। देखिए बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 और छियासीवां संविधान संशोधन 2002, ये तीनों संशोधन जो हैं इनके द्वारा जो भी अनुच्छेद जो हैं जो ऐड हुए हैं नए, वो सभी आपको याद होने चाहिए कि यहाँ से प्रश्न जो है वो आते ही हैं। मैंने सभी जो क्वेश्चन है वो इनमें ऐड किए हैं।
चलिए क्वेश्चन 16 है, समानता के अधिकार में नागरिकों को कौन से अधिकार प्राप्त हैं? तो हमें पता है कि हमारे जो मौलिक अधिकार है उसमें सबसे पहला है समानता का अधिकार। तो देखिए सबसे फर्स्ट है विधि के समक्ष समानता, जो अनुच्छेद 14 में है। समानता का अधिकार हमारे अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक दिए हुए हैं, जिसमें अनुच्छेद 14 कहता है कि विधि के समक्ष समानता। अनुच्छेद 15 में किसी भी धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर सार्वजनिक स्थान पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद 16 में है कि लोक नियोजन, सरकारी पद जो हमारे आईएएस, आईएएस और आईएफएस ये होते हैं, इन पदों में समानता होगी, ये कहा गया अनुच्छेद 16 में। अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद 17 में, उपाधियों का अंत अनुच्छेद 18 में, जिसमें सैनिक वीरता, विद्या कौशल के लिए सम्मान, परमवीर चक्र, महावीर चक्र, भारत रत्न, इनको छोड़कर जो भी उपाधियां होंगी उनका अंत किया जाएगा। तो ये आपको इस तरीके से याद होने चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि हमारे एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आए हुए हैं, जैसे कि अस्पृश्यता का अंत हमारे एग्जाम में आ चुका है अनुच्छेद 17, और हमारे एग्जाम में ये भी आ चुका है धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर सार्वजनिक स्थान पर भेदभाव नहीं, यह अनुच्छेद 15 में कहा गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17। तो हमने देखा कि अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक समानता का अधिकार, और उसके बाद हमारे 19 से लेकर और 22 तक स्वतंत्रता का अधिकार दिए गए हैं। स्वतंत्रता के अधिकार में नागरिकों को कौन-कौन से अधिकार मिले हैं, चलिए देखते हैं इनको। फर्स्ट है विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जिसमें शांतिपूर्ण बिना शस्त्रों के सम्मेलन, किसी तरह का संगठन बनाने की, घूमने फिरने, निवास की, व्यवसाय, आजीविका की स्वतंत्रता, यह है अनुच्छेद 19 में। देखिए ये जो लिखे हुए हैं ये इसके पार्ट हैं, अनुच्छेद 19 के पार्ट हैं कौन-कौन से? विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी वन, वन पार्ट, शांतिपूर्ण व बिना शस्त्रों के सम्मेलन, किसी तरह का संगठन बनाने की, ये सेकंड पार्ट है, घूमने फिरने की ये थर्ड है, निवास की यह फोर्थ है, व्यवसाय और आजीविका की स्वतंत्रता ये फिफ्थ है। तो इसमें पाँच पॉइंट जो हैं वो बिल्कुल सीरीज वाई हैं, इनको आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते। तो अनुच्छेद 19 जो है वो हमारा विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 20, अपराधी को दोष सिद्ध करने का अधिकार, एक अपराध की एक सजा, व्यक्ति अपने विरुद्ध गवाही के लिए बाध्य नहीं, यह हमारा अनुच्छेद 20 के अंतर्गत यह हमें अधिकार मिला हुआ है। उसके बाद है अनुच्छेद 21, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, जीवन का अधिकार, अनुच्छेद 21 में दिया है। नेक्स्ट है 6 से 14 वर्ष तक की आयु वाले बालकों को अनिवार्य और निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा, यह हमें मिला हुआ है अनुच्छेद 21 क के अंदर, यानी ये अनुच्छेद 21 में ही जोड़ा गया एक अलग से अनुच्छेद। तो यह छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के तहत जोड़ा गया। नेक्स्ट है गिरफ्तारी के कारणों का ज्ञान कराना, अपराधी को वकील करने की स्वतंत्रता, पुलिस का कर्तव्य कि 24 घंटे के अंदर बंदी को प्रस्तुत करेगा न्यायालय में, यह दिया गया है अनुच्छेद 22 के अंतर्गत। तो ये सभी हमारे स्वतंत्रता का अधिकार है। अब इसमें से देखिए कि जो अनुच्छेद 20 है और अनुच्छेद 21 है, ये आपात की स्थिति में भी निलंबित नहीं होते हैं। ये आपको याद रखना है कि हमारे जो अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 ये हमारे कभी भी निलंबित नहीं होते हैं आपात की स्थिति में भी। अगर क्वेश्चन अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 ये दोनों ही एग्जाम में आ जाएं तो उस स्थिति में आप करेंगे आंसर अनुच्छेद 21, प्राण व दैहिक स्वतंत्रता जीवन का अधिकार, यह कभी भी निलंबित नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट है, जो भी फैक्ट है वो सभी मैं आपको बताती जाऊंगी। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23-24 में है। इसमें हमें कौन-कौन से अधिकार प्राप्त हैं? मानव का दुर्व्यवहार, बेगार प्रथा और जबरन श्रम पर रोक, यह अनुच्छेद 23 में है। 14 वर्ष से कम बच्चों के बाल श्रम का अंत, यह अनुच्छेद 24 में दिया हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार में कौन-कौन से अनुच्छेद आते हैं? चलिए देखते हैं। सभी धर्मों का आचरण करने, प्रचार करने की स्वतंत्रता, यह अनुच्छेद 25 में है। जबरन धर्म परिवर्तन पर प्रतिबंध, यह अनुच्छेद 26 में। धार्मिक कार्यों के प्रबंधन के लिए अनुच्छेद 27, धार्मिक संस्थाओं की स्थापना का अधिकार अनुच्छेद 28, यानी 25 से लेकर 28 तक हमारे धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के अनुच्छेद दिए गए हैं। तो एक क्वेश्चन जो है वो आया हुआ है कि जो एक व्यक्ति है जो कि सिख धर्म का है और उसे पगड़ी हमेशा पहनने की स्वतंत्रता है, यानी कि अगर वह रास्ते में जा रहा है तो वो है हेलमेट ना पहने, तो अगर वह पगड़ी पहनता है तो भी उस पर कोई जुर्माना नहीं लिया जाएगा। यह आता है अनुच्छेद 25 के तहत कि वह अपने धर्म का आचरण कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार में कौन-कौन से अधिकार आते हैं? तो देखिए अनुच्छेद 29 और 30 संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार के अंतर्गत आता है। इसमें अल्पसंख्यक वर्ग के हितों की रक्षा अनुच्छेद 29 के तहत और अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना करना और उनका संचालन करने का अधिकार है, यह हमें दिया गया है अनुच्छेद 30 के तहत। लास्ट हमारा जो मौलिक अधिकार है वह है संवैधानिक उपचारों का अधिकार।
यह मिलता है हमें अनुच्छेद 32 के तहत, जिसमें हमारे मौलिक अधिकारों का यदि हनन हो रहा हो तो उनकी रक्षा के लिए हम हाई कोर्ट, हम सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं। ठीक है, तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार किस अनुच्छेद में है? मौलिक अनुच्छेद 32 में। ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। तो हमने वन बाय वन सभी मौलिक अधिकारों को देख लिया है, सभी अनुच्छेद जो है वो आपको याद करने जरूरी हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22, कौन से अनुच्छेद में है कि नागरिक मौलिक अधिकार का उल्लंघन या हनन की स्थिति में सर्वोच्च न्यायालय जा सकता है? तो अभी ये मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद 32 संवैधानिक मौलिक अधिकार जो है उसके अंतर्गत व्यक्ति अपने मौलिक अधिकारों का हनन होने की स्थिति में सर्वोच्च न्यायालय जा सकता है। नेक्स्ट है न्यायालय मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए कितने प्रकार के प्रादेश या रिट जारी करता है? तो न्यायालय जो है वो मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए पांच प्रकार के रिट जारी करता है और वो हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार पृच्छा और उत्प्रेषण। ये आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार पृच्छा और उत्प्रेषण। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24, डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान की हृदय व आत्मा किसे कहा है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसे कहा है संविधान के हृदय और आत्मा। तो यहीं पर एक प्रश्न जो है वह यह भी है कि अगर यहाँ डॉक्टर अंबेडकर जी ना होते और सिर्फ इतना लिखा होता कि संविधान की हृदय और आत्मा किसे कहा जाता है, तो हमारी जो प्रस्तावना है, उद्देशिका है, उसे हम कहते हैं संविधान की हृदय और आत्मा। और यदि यहाँ पर डॉक्टर अंबेडकर जी का नाम ऐड हो गया है तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा जाएगा संविधान के हृदय और आत्मा। चलिए नेक्स्ट है 25, कौन सा अधिकार आपात स्थिति में भी निलंबित नहीं होता है? तो हमने मौलिक अधिकार जब पढ़े थे तो उसमें देखा था कि अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 ये अधिकार जो है वो आपात की स्थिति में भी निलंबित नहीं होते हैं। नेक्स्ट है 26, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किस भाग में है? तो हमने जो पिछली क्लास की थी एट्थ क्लास, वहां पर हमने सभी मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य और राज्य की नीति निर्देशक तत्व ये सभी हमने वन बाय वन पढ़ लिए थे, लेकिन वहां हमने यह नहीं जाना था कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व का वर्णन किस भाग में है। तो यह हमें मिलता है भाग चार अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक हमें राज्य के नीति निर्देशक तत्व का वर्णन मिलता है। जिस प्रकार से हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, हमारे मौलिक अधिकार हैं जो नागरिकों के हैं, उसी तरीके से राज्य के लिए जो निर्देश हैं, जो गाइडलाइन है, वो हमें मिलता है भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। चलिए देखिए, सबसे पहले क्या था, मौलिक अधिकार, जो हमने देखा भाग तीन में था। उसके बाद भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व और भाग चार क में हम देखेंगे मौलिक कर्तव्य।
मौलिक अधिकार और राज्य की नीति निर्देशक तत्वों में क्या अंतर है? तो देखिए यहाँ पर अंतर क्या है कि जो मौलिक अधिकार हैं ये तो वाद योग्य हैं, यानी कि परिवर्तनीय हैं, ठीक है, और परिवर्तन हुआ भी है। राज्य नीति निर्देशक तत्व न्यायालय में अवाद योग्य हैं, यानी परिवर्तनीय नहीं है। आपको ये याद रखना है कि नीति निर्देशक तत्व न्यायालय में अवाद योग्य हैं, जबकि मौलिक अधिकार वाद योग्य हैं। ऐसे भी याद रखिए कि जो नीति निर्देशक तत्व है वो राज्य के लिए बाध्यकारी नहीं है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, नीति निर्देशक तत्व क्या है? राज्य के लिए ये एक कर्तव्य है, ये निर्देश है, आदर्श है, ठीक है, जो कि बाध्यकारी नहीं है। राज्य को इसके लिए बाध्य नहीं किया जाएगा कि आपको ये कार्य करना ही करना है, ये तो मात्र एक कर्तव्य है। जिस तरीके से मौलिक कर्तव्य हम नागरिकों को दिए होते हैं कि भाई नागरिकों का ये मौलिक कर्तव्य है कि वो देश की एकता अखंडता को बनाए रखे, पर्यावरण संरक्षण करे, या फिर जो भी प्राथमिक शिक्षा के लिए कहा गया है ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य में कि जो संरक्षक होते हैं, माता-पिता होते हैं, वो अपने बच्चों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराएँ, ये सभी मौलिक कर्तव्य जो नागरिकों को हैं, इसी तरीके से राज्य के लिए जो कर्तव्य हैं, आदर्श हैं, जो कि नीति निर्देशक तत्वों में आते हैं, लेकिन यह बाध्यकारी नहीं है। क्वेश्चन 29, किस संविधान के अनुच्छेद में राज्य को यह निर्देशित किया गया है कि समान सिविल संहिता की स्थापना हो? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे राज्य जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, अनुच्छेद काफी हैं जो कि आपको लर्न नहीं होते हैं, लेकिन वो जो आपके चैप्टर में दिए हैं और आपके एग्जाम में भी पूरी पूरी संभावना है वहाँ से आने की। तो समान नागरिक संहिता यह हमें मिलता है अनुच्छेद 44 के तहत, जो कि राज्य के लिए निर्देश है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अनुच्छेद 44 राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आता है, यानी 36 से 51 के अंदर आ रहा है। तो यह क्या है? समान नागरिक संहिता, जो कि राज्य का निर्देश है, राज्य के लिए निर्देश है। नेक्स्ट है 30, दुधारू पशुओं के वध पर रोक किस अनुच्छेद है? तो जो दुधारू पशु होते हैं, गाय, भैंस, ये सभी जो दूध देने वाले पशु होते हैं, इनके वध पर रोक जो है वो लगाई जाएगी। तो यह आते हैं अनुच्छेद 48 के तहत, जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन 31, किस संविधान संशोधन द्वारा नागरिकों के मूल कर्तव्यों को स्थान दिया गया है? तो यह दिया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के तहत। याद रखना है कि मूल कर्तव्य जो है वो बाद में जोड़े गए हैं, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़े गए हैं, और यह जोड़े गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के तहत।
थर्टी टू, मूल कर्तव्यों का वर्णन हमें संविधान के किस भाग में मिलता है? तो देखिए बाद में जोड़े गए हैं, तो ये भाग चार जो है राज्य की नीति निर्देशक तत्व, उसके बाद यानी भाग चार में ही भाग चार का यहाँ जोड़े गए हैं और अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत। क्वेश्चन थर्टी थ्री, वर्तमान में संविधान में कितने मूल कर्तव्य हैं? यहाँ पूछा गया है कि वर्तमान में संविधान में कितने मूल कर्तव्य हैं, तो आएगा ग्यारह। और इससे पहले जो कर्तव्य थे वो कितने थे? दस थे। अभी हम देखेंगे कि कौन सा ग्यारहवां जो है वो जोड़ा गया था। सामान्य कार्य, सामान्य समान वेतन किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो समान कार्य और समान वेतन किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद उनतालीस में वर्णित है। और हमने पढ़ा था कि अनुच्छेद चवालीस जो है उसमें हम पढ़ते हैं समान नागरिक संहिता, तो ये सभी राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन थर्टी फाइव, छह वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए शिक्षा का प्रावधान किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया है? अब देखिए छह वर्ष से कम, हमने पढ़ा है कि छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए जो शिक्षा का प्रावधान है, प्राथमिक शिक्षा का प्रावधान निःशुल्क, वह जोड़ा गया था छियासीवें संविधान संशोधन के तहत मौलिक अधिकारों के अंदर। लेकिन छह वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए जो शिक्षा का प्रावधान है वो हमने जोड़ा है, वो संवि-, जो संविधान है उसने जोड़ा है अनुच्छेद 45 के तहत छियासीवें संविधान संशोधन 2002 में ही, और यह हमें मिलता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत। कंफ्यूज नहीं होना है, 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए हम मौलिक अधिकार में पढ़ते हैं 21 ए के तहत, अनुच्छेद 21 ए के तहत। लेकिन 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए हम पढ़ रहे हैं अनुच्छेद 45 में राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत। और ये दोनों ही मौलिक अधिकार में भी और मौलिक और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में छियासीवें संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी सिक्स, छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का प्रावधान किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया है? तो देखिए आ गया है क्वेश्चन कि अनुच्छेद 21 क जो कि मौलिक अधिकार है, तो वहां छियासीवें संविधान संशोधन के 2002 के तहत यह जोड़ा गया है। क्वेश्चन थर्टी सेवन, किस समिति की सिफारिश पर मौलिक अधिक कर्तव्यों को अनुच्छेद इक्यावन क में जोड़ा गया है? भाग चार क अनुच्छेद इक्यावन क इसमें जोड़ा गया है मौलिक कर्तव्यों के बाद में जोड़ा गया है। यह जोड़ा गया है स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर।
थर्टी एट है, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता व मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए हैं? तो हमने अभी देखा था कि मौलिक कर्तव्य जो है वो बाद में जोड़े गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत। तो उसके साथ ही समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता ये भी जोड़े गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत। तो ये मैंने बिल्कुल साथ में लिख दिए हैं ताकि याद करने में आसानी होगी। नेक्स्ट है थर्टी नाइन, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार किस संविधान संशोधन में जोड़ा गया है? तो ये रिपीट है, तो ये चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत जोड़ा गया है। नेक्स्ट है फोर्टी, संविधान में सबसे अधिक स्रोत भारत ने किस अधिनियम से लिए हैं? संविधान में हमारे संविधान जो है वो लिखित संविधान है, सबसे बड़ा संविधान है, तो सबसे ज्यादा स्रोत जो है वो भारत ने किस अधिनियम से लिए हैं? भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत हमने बहुत अधिक स्रोत जो हैं वो लिए हैं। ठीक है, आपको याद रखना है भारत शासन अधिनियम 1935। तो ये आपका अंतिम प्रश्न था। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। पॉलिटी में क्लास नाइन्थ के चैप्टर नंबर थर्ड पर पहुंच गए हैं। तो इससे पहले के जो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो पहले उनको देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से हमने सभी क्वेश्चन जो हैं वो किए हैं। चैप्टर वाइज ही चल रहे हैं। आज चैप्टर थर्ड स्थानीय स्वशासन, जिसमें हम पढ़ते हैं पंचायती राज व्यवस्था यानी ग्रामीण स्वशासन को और नगरीय स्वशासन को। पंचायती राज व्यवस्था यानी ग्रामीण स्वशासन। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, स्थानीय स्वशासन को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया? स्थानीय स्वशासन को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया? इसका आंसर है उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। अब यहीं पर एक क्वेश्चन जो है वो ये पूछ लिया जाए कि ग्रामीण स्वशासन या पंचायती राज व्यवस्था को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो आपका आंसर होगा उन्नीस सौ बानवे के तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। और दूसरे यहाँ पूछ लिया जाए कि नगरीय स्वशासन को किस संविधान द्वारा संवैधानिक दर्जा दिया गया, तो आंसर होगा चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, तो याद रखना है कि स्थानीय स्वशासन के दो भाग हैं, पंचायती राज व्यवस्था और नगरीय स्वशासन। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, कौटिल्य ने पुर और गोप किसे बताया? कौटिल्य जिन्होंने अर्थशास्त्र लिखा, तो उसमें उन्होंने राजनीतिक प्रशासन को बताया था, तो पुर और गोप उन्होंने किसे बताया? इसका आंसर है नगरीय संस्थाओं को उन्होंने पुर कहा और ग्रामीण संस्थाओं को गोप कहा। प्राचीन काल में दक्षिण भारत में स्थानीय स्वशासन का श्रेय किस वंश को जाता है? प्राचीन काल में स्थानीय स्वशासन का श्रेय किस वंश को जाता है जो दक्षिण भारत में थी? आंसर है चोल वंश।
स्थानीय स्वशासन के जनक कौन है? तो इसका आंसर है स्थानीय स्वशासन के जनक हैं लॉर्ड रिपन। देखिए, लॉर्ड मेयो जो थे वो स्थानीय स्वशासन का प्रस्ताव लेकर आए थे, लेकिन इस प्रस्ताव को पारित कराने वाले थे लॉर्ड रिपन रिपन, इसीलिए इनको स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो हमने अभी देखा कि स्थानीय स्वशासन के दो भाग, पंचायती राज व्यवस्था जिसे हम ग्रामीण स्वशासन भी कहते हैं, और दूसरा नगरीय। तो यहाँ पंचायती राज व्यवस्था के बारे में पूछा है, जो था तिहत्तरवां संविधान संशोधन। ग्रामीण स्थानीय स्वशासन को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो मैंने बार बार इस शब्द का यूज किया है अभी कि ग्रामीण स्थानीय स्वशासन को हम पंचायती राज व्यवस्था कहते हैं। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी, शिल्पकार या वास्तुकार किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है जो त्रिस्तरीय व्यवस्था लेकर आए पंचायती राज व्यवस्था के अंदर, वो कौन है? B R Mehta. B R Mehta यानी बलवंत राय मेहता। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान के किस जिले से त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ या उद्घाटन शुभारंभ या उद्घाटन किया? तो इसका आंसर है नागौर जिला। ग्राम पंचायत का गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? ग्राम पंचायत का गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो आंसर है इसका अनुच्छेद 40। और अनुच्छेद 40 जो कि पढ़ते हैं हम राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, तो वहां राज्यों को निर्देश है कि ग्राम पंचायत होगी, ठीक है। तो ग्राम पंचायत का गठन का प्रावधान कहाँ है? अनुच्छेद 40 में। देखिए संविधान के जो अनुच्छेद हैं, अनुसूचियां हैं, कितने भाग हैं, तो ये सभी हम एक अलग से video में करेंगे जिससे कि आपको परेशानी नहीं होगी। यहाँ पर साथ में करते जाइए कि कौन सा अनुच्छेद किस प्रावधान को बता रहा है, ठीक है, किस अनुसूची में क्या-क्या बात की गई, वो यहाँ पर आप कर लीजिए। उसके बाद अलग से मैं video बनाऊंगी, वहां पर आपको बहुत इजी वे में आप उनको लर्न कर पाएंगे। तो ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 40 में। पंचायती राज की संरचना कैसी है? कैसी है पंचायती राज व्यवस्था की संरचना? तो एक तो ये लंबवत है, क्योंकि हम ऐसे ट्रायंगल सा बना लेते हैं, त्रिकोण बना लेते हैं, तो वहां हम देखते हैं कि निम्न स्तर पर यानी ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत है, उसके ऊपर खंड स्तर पर पंचायत समिति है, फिर थर्ड नंबर पर जिला स्तर पर जिला परिषद है। तो ये एक तो त्रिस्तरीय है और दूसरी कैसी है ये लंबवत, क्योंकि हम नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है। तो अगर पूछ लिया जाए कि पंचायती राज में सबसे निम्न स्तर पर कौन सा है, तो ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत है, और सबसे उच्च स्तर पर कौन सा है, तो वो जिला परिषद है। किस समिति की सिफारिश पर प्रधान व जिला प्रमुख प्रत्यक्ष एक निर्वाचक मंडल, एक निर्वाचन मंडल द्वारा निर्वाचित होना चाहिए? कि जो प्रधान और जिला प्रमुख है वह एक निर्वाचन मंडल द्वारा निर्वाचित होना चाहिए। तो ये किस समिति की सिफारिश की गई थी? तो ये समिति थी सादिक अली समिति, जिन्होंने ये बात कही थी कि जो प्रधान और जिला प्रमुख होता है उसे जो निर्वाचन मंडल द्वारा इसका निर्वाचित निर्वाचन होना चाहिए, लेकिन ये लागू नहीं हुआ। किस समिति की सिफारिश द्विस्तरीय पंचायती राज के लिए की गई? किस समिति की सिफारिश पर जो आज हम देखते हैं त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, तो उससे पहले किसने की थी सिफारिश कि द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था होनी चाहिए? तो ये थे अशोक मेहता समिति, ठीक है, इसने कही थी ये बात कि पंचायती राज व्यवस्था के अंदर दो स्तर होने चाहिए, जिला और मंडल, तो ये भी लागू नहीं हुई। किस समिति की सिफारिश पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो लक्ष्मीमल सिंघवी समिति 1986 और पीके थुंगन समिति उन्नीस सौ नवासी, इनकी सिफारिश पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया। पंचायती राज की त्रिस्तरीय संरचना का गठन किसके द्वारा किया गया? अब देखिए यहाँ त्रिस्तरीय का पूछा गया है और इससे पहले हमने देखा कि द्विस्तरीय की बात, इसकी सिफारिश किसने की थी? अशोक मेहता समिति ने। त्रिस्तरीय की बात, इसका गठन जो है वो बी आर समिति, बलवंत राय समिति की सिफारिश पर किया गया। इसीलिए बलवंत राय को ही हम कहते हैं, बलवंत राय मेहता को ही हम कहते हैं भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पकार। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा, अब देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन, पंचायती को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य किस अनुसूची में वर्णित हैं? तो यह वर्णित है ग्यारहवीं अनुसूची में। देखिए संशोधन द्वारा हुआ था ये, संविधान संशोधन द्वारा। तो जो ग्यारहवीं, दस अनुसूचियां थी पहले, तो ग्यारहवीं और बारहवीं दो अनुसूचियां जो है वो बाद में जोड़ी गई, जिसमें हम पढ़ते हैं ग्यारहवीं अनुसूची जिसमें हमने पंचायती राज व्यवस्था को जोड़ा, और बारहवीं अनुसूची में हमने नगरीय स्वशासन को जोड़ा। तो यहाँ पर हमें पूछा था कि तिहत्तरवें संशोधन द्वारा पंचायती को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य, जिन्हें विषय भी कहते हैं, तो किस अनुसूची में वर्णित है? ग्यारहवीं अनुसूची में। और कितने कार्य हैं? उनतीस, यानी उनतीस विषय। राजस्थान में नगरीय क्षेत्रों में स्थानीय प्रशासन के लिए अधिनियम कब बना? इसका आंसर है राजस्थान नगर पालिका अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ में। ग्राम पंचायत की विधायिका कौन होती है? ग्राम पंचायत की विधायिका कौन होती है? तो ये तो हमें पता है कि कार्यपालिका क्या होती है, विधायिका क्या होती है, क्योंकि पिछली कक्षाओं में ये चीज़ तो हम पढ़ ही चुके हैं। तो यदि आपको नहीं पता है तो आप प्लीज़ जो पहले हमने क्लासेस की हैं वहाँ पर देखिएगा, वहाँ से बेसिक जो है वो क्लियर होते हैं और यहाँ तक आते आते हमें चीज़ें समझ में आने लगती हैं। ग्राम पंचायत की जो विधायिका है वो कौन होती है? ग्राम सभा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, ग्राम सभा का गठन होता है। तो ग्राम सभा का गठन कैसे होता है? ग्राम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में पंजीकृत सदस्यों की संख्या, ठीक है, जितने भी पंजीकृत सदस्य हैं उनकी संख्या के द्वारा ग्राम सभा का गठन होता है। तो जो भी ग्राम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में पंजीकृत सदस्यों की संख्या है उनसे ग्राम सभा का गठन होगा। नेक्स्ट है, ग्राम सभा का सदस्य बनने की योग्यता क्या है? तो इसका आंसर है कि ग्राम पंचायत के समस्त वयस्क नागरिकों को समूहों जिनकी समस्त नागरिकों के समूह जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक हो, यानी जिनको वोट देने का अधिकार हो, जिनका नाम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में हो, अर्थात पंचायत को चुनने वाले लोग ही ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। ग्राम सभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? ग्राम सभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? सरपंच। हम कर रहे हैं class ninth polity chapter three स्थानीय स्वशासन। वही पंचायती राज व्यवस्था को ही लेके चलेंगे कि चैप्टर के अकॉर्डिंग तो हम चल ही रहे हैं, इसके अलावा जो और भी नए फैक्ट होंगे वो भी मैंने इंक्लूड किए हैं ताकि आपके एग्जाम में एक भी जो चीज है वो ना छूट पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई? तो पंचायती राज प्रणाली जो है वो पहले किन दो राज्यों में लागू की गई? इसका आंसर है आंध्र प्रदेश और राजस्थान, जिसमें राजस्थान में सबसे पहले और उसके बाद आंध्र प्रदेश में लागू की गई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए किसके प्रति जवाबदेही होती है? ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए किसके प्रति जवाबदेही होती है? तो इसका आंसर होगा ग्राम सभा के प्रति। तो ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए ग्राम सभा के प्रति उत्तरदायी होती है।
नेक्स्ट है, ग्राम सभा का सदस्य बनने की न्यूनतम उम्र क्या है? न्यूनतम आयु क्या है? तो यहाँ उम्र जो है वो मिस हो गया है। ग्राम सभा का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु क्या है? तो हमने अर्थ समझा था कि ग्राम सभा किसे कहते हैं। तो अब यहाँ आंसर आपको लग जाएगा पता कि 18 वर्ष ग्राम सभा के सदस्यों की उम्र होती है, क्योंकि इसका अर्थ क्या होता है ग्राम सभा का कि जो ग्राम पंचायत के समस्त वयस्क नागरिकों का जो समूह होता है, जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक हो, जिनका नाम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में हो, तो वही सभी सदस्य ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। ठीक है, ये भी बताया था मैंने आपको कि जो पंचायत होती है उसको चुनने वाले लोग यही ग्राम सभा के सदस्य कहलाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, किस सरकार द्वारा तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे पारित हुआ? तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था का यानी ग्रामीण स्वशासन का जो उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ, तो यह उस समय किसकी सरकार थी? आंसर है नरसिम्हा राव सरकार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू कब हुआ? देखिए पारित कब हुआ ये हमें पता है, उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ। यह लागू हुआ 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक है, याद रखना है 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में। इसी वजह से 24 अप्रैल को हम पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते भी हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, पंचायती राज दिवस कब मनाते हैं? तो मैंने आपको बताया कि 24 अप्रैल इसी दिन यह लागू किया गया था, इसीलिए 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। तो देखिए जो भी करंट से जुड़े फैक्ट होंगे वो भी मैंने यहाँ पर ऐड किए हैं क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, पंचायत को संविधान के किस भाग में जोड़ा गया है? पंचायत को संविधान के किस भाग में जोड़ा गया है? इसका आंसर है भाग नौ और अनुच्छेद 243 में। ठीक है, तो पंचायत को संविधान के भाग 9 में जोड़ा गया है और अनुच्छेद 243 में यह वर्णित है, जिसमें ए से लेकर ओ तक हमें पंचायत के बारे में पता चलता है। नेक्स्ट है ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं। अब देखिए मैंने आपको बताया था इनडायरेक्ट वे में इसका आंसर कि ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं। कौन चुने जाते हैं ग्राम सभा द्वारा? ग्राम सभा द्वारा सरपंच चुना जाता है, ग्राम पंचायत के सदस्य चुने जाते हैं, पंचायत समिति के सदस्य चुने जाते हैं, जिला परिषद के सदस्य चुने जाते हैं। तो जो ग्राम सभा के द्वारा यानी 18 वर्ष जिनकी आयु होती है, मतदाता सूची में जिनका नाम होता है ग्राम पंचायत के, तो वो सभी सदस्य जो हैं वो वही ग्राम पंचायत के सदस्य चुनते को चुनते हैं, वही पंचायत समिति को चुनते हैं और वही जिला परिषद के सदस्य को चुनते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, पंद्रह नवंबर 2019 के अनुसार राजस्थान में ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद कितनी है? तो देखिए ये बिल्कुल करंट का है आंसर कि अभी वर्तमान में यानी 15 नवंबर 2019 की के अनुसार ग्राम पंचायत है ग्यारह हजार एक सौ बावन, पंचायत समिति है तीन सौ तैतालीस और जिला परिषद है तैतीस। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद का कार्यकाल कितना होता है? तो इन तीनों को अलग ना करके मैंने एक ही जगह लिख दिया है ताकि आपको याद करने में आसानी होगी। तो इनका कार्यकाल जो होता है वो पांच वर्ष का होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितना आरक्षण रखा गया है? ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितना आरक्षण रखा गया है? आंसर इज पचास प्रतिशत। क्वेश्चन ट्वेल्व, पंचायती राज किस सिद्धांत पर आधारित है? पंचायती राज किस सिद्धांत पर आधारित है? देखिए सभी प्रश्न जो है वो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और हर प्रश्न जो है उसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, सभी आपको याद रखने होंगे। पंचायती राज जो सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है। नेक्स्ट है ग्राम पंचायत के सरपंच और ग्राम पंचायत के सरपंच, यहाँ पर देखिए दो बार ये प्रिंट हो गया है, दो बार टाइप हो गया है। ग्राम पंचायत के सरपंच को पद ग्रहण के कितने वर्ष बाद अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाए जाने का प्रावधान है? ग्राम पंचायत के सरपंच को पद संभालने के कितने वर्ष बाद अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाए जाने का प्रावधान है? तो इसका आंसर है दो वर्ष। नेक्स्ट है फोर्टीन, ग्राम सभा की बैठक में एक बट्टा दस गणपूर्ति न होने पर ग्राम सभा की बैठक स्थगित हो जाती है। ठीक है, एक ये आपका लाइन हो गई कि जो ग्राम सभा की बैठक में कितनी गणपूर्ति होनी चाहिए, एक बट्टा दस। यदि एक बट्टा दस गणपूर्ति न होने पर ग्राम सभा की बैठक स्थगित हो जाती है। ठीक है, स्थगित हो जाती है तो इसके लिए कौन उत्तरदायी होता है, कौन जिम्मेदार होता है? तो इसके लिए जिम्मेदार होता है सरपंच और पंच। नेक्स्ट है ग्राम सभा की बैठक में महिलाओं की कितनी उपस्थिति आवश्यक है? ग्राम सभा की बैठक में गणपूर्ति का एक बट्टे तीन महिलाओं की उपस्थिति आवश्यक है। गणपूर्ति यानी जिसे कोरम कहते हैं। प्रत्येक पंचायत समिति में कौन-कौन से सदस्य होते हैं? अब पंचायत समिति में कौन-कौन से सदस्य होते हैं, चलिए देखते हैं हम। प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य होते हैं, पंचायत समिति क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करने वाले सभी विधानसभा सदस्य होते हैं और पंचायत समिति क्षेत्र की सभी ग्राम पंचायतों के सदस्य होते हैं। किसमें? पंचायत समिति में। एक बार दोबारा देखिए कि पंचायत समिति में कौन-कौन सदस्य होते हैं। एक तो होते हैं कि जो उस क्षेत्र के, उस प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र में प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य और पंचायत समिति क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करने वाले सभी विधानसभा के सदस्य, पंचायत समिति क्षेत्र की सभी ग्राम पंचायतों के सदस्य पंचायत समिति के सदस्य होते हैं। नेक्स्ट है सरपंच, वार्ड पंच और उप सरपंच, ये अपना त्याग पत्र किसे देंगे? तो ये देते हैं वीडीओ को देते हैं। किसको देते हैं? खंड विकास अधिकारी को देते हैं। सरपंच, वार्ड पंच और उप सरपंच ये अपना त्याग पत्र देते हैं खंड विकास अधिकारी को, जिसे हम क्या कहते हैं? वीडीओ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, पंचायत समिति सदस्य एवं उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? पंचायत समिति के सदस्य एवं उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? इसका आंसर है जिला प्रमुख को। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, पंचायती राज के प्रशासनिक पदाधिकारी कौन है? पंचायती राज के प्रशासनिक पदाधिकारी कौन है? तो देखिए यहाँ पर मैंने तीनों को ही शामिल कर लिया है। ग्राम पंचायत की देखें हम तो यहाँ प्रशासनिक पदाधिकारी हैं, सरपंच हैं और ग्राम सेवक हैं। ठीक है, ग्राम सेवक जिसे वीडीओ कहते हैं। पंचायत समिति में प्रधान है, खंड विकास अधिकारी यानी वीडीओ। जिला स्तर पर देखें तो वहां पर प्रशासनिक पदाधिकारी है, जिला अधिकारी और सीईओ यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी। तो एक बार और रिपीट करती हूँ, पंचायती राज के प्रशासनिक पदाधिकारी कौन है? ग्राम पंचायत में सरपंच और ग्राम सेवक, पंचायत समिति में प्रधान, खंड विकास अधिकारी, जिला स्तर पर जिला अधिकारी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी। ठीक है, ये सभी होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन, अब देखिए हमने प्रशासनिक अधिकारी देखे, अब हम देखेंगे कि पंचायती राज में राजस्व प्रशासन के अधिकारी कौन होते हैं, यानी रेवेन्यू इकट्ठा करने का काम किसका होता है। तो ये किसके अंडर में होते हैं, इसे भी हम देखते हैं। देखिए ग्राम स्तर पर देखते हैं तो पटवारी होता है, तहसील स्तर पर तहसीलदार होता है। अब देखिए यहाँ पर पंचायत समिति नहीं है, ठीक है, क्योंकि राजस्व प्रशासन का अधिकारी जो है वो तहसीलदार होता है, जो कि तहसील स्तर पर होता है, और जिला स्तर पर कौन होता है, कलेक्टर। ठीक है, तो ये सभी जो है वो राजस्व प्रशासन के अधिकारी हैं। इन्हें आप वहाँ नहीं मिलाएँगे, प्रशासनिक अधिकारियों में नहीं मिलाएँगे। ये सभी कौन से हैं? ये रेवेन्यू एकत्रित करने वाले अधिकारी हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, ग्राम पंचायत का मुखिया प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष निर्वाचित होता है। पूछा है यहाँ पर कि ग्राम पंचायत का मुखिया जो है वह निर्वाचित कैसे होता है, प्रत्यक्ष होता है या अप्रत्यक्ष होता है? इसका आंसर है प्रत्यक्ष होता है। केवल सरपंच यानी कि ग्राम पंचायत का जो मुखिया है वही प्रत्यक्ष निर्वाचित होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, निम्न में से कौन तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित है? तो कौन है तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित? आंसर है पंचायती राज व्यवस्था। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, कौन पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन करता है? तो कौन करता है पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन? राज्यपाल। कौन करता है? राज्यपाल। नेक्स्ट है क्वेश्चन 24, कौन पंचायतों की संरचना के लिए उपबंध करने को अधिकृत है? इसका आंसर है राज्य का विधान मंडल। आज का अंतिम प्रश्न है, पंचायती राज विषय है। पंचायती राज किसका विषय है? तो यह राज्य सूची का विषय है, ठीक है। तो हम कर रहे हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नंबर थर्ड। तो पंचायत व्यवस्था जो है वो हमारी चल रही है, जिसमें हमने लास्ट वीडियो जो किया था उसमें एक क्वेश्चन था, देखिए, पंचायत समिति सदस्य एवं उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? तो आंसर जो था वो अधूरा था, वहां लिखा था जिला प्रमुख को। देखिए पंचायत समिति के जो सदस्य हैं वो अपना त्याग पत्र देंगे प्रधान को, ठीक है, और उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र देगा जिला प्रमुख को। याद रखिएगा कि पंचायत समिति सदस्य या उप प्रधान अपना त्याग पत्र देंगे प्रधान को, और जिला परिषद के सदस्य और उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र देंगे जिला प्रमुख को। तो ये आप करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए उसके बाद जो क्वेश्चन है वो आज हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन 26, एक पंचायत के भंग होने के कितने माह के अंदर नया चुनाव कराया जाएगा? एक पंचायत यदि भंग हो जाती है तो उसके कितने महीने के अंदर नए चुनाव करा लिए जाएँगे? तो इसका आंसर है छह माह। नेक्स्ट है क्वेश्चन 27, त्रिस्तरीय संरचना का मध्यवर्ती सोपान क्या कहलाता है? हमने देखा था कि पंचायती राज व्यवस्था के अंदर हमने इसे तीन स्तरों में बांटा था। बलवंत राय समिति जो थी उसकी सिफारिश पर इसे लागू किया गया था। तो त्रिस्तरीय संरचना में यहाँ मध्यवर्ती सोपान पूछा है, तो वह कौन सा है? पंचायत समिति। और यदि पूछा जाए कि तीसरे स्तर पर कौन सा है तो हमारा आंसर होगा जिला स्तर और प्रथम स्तर पर ग्राम पंचायत। ठीक है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला स्तर, इसीलिए मध्यवर्ती सोपान है पंचायत समिति। नेक्स्ट है क्वेश्चन 28, पंचायती राज संस्थाओं का निर्वाचन कौन करवाता है? अब निर्वाचन कौन करवाता है, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, पंचायती राज संस्थाओं का निर्वाचन कौन करवाता है, इसका आंसर है, याद रखिएगा, राज्य निर्वाचन आयोग। यह पंचायती राज संस्थाओं का निर्वाचन करवाता है। क्वेश्चन 29, पंचायत समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए उत्तरदायी होती है? पंचायत समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए जवाबदेही होती है? इसका आंसर है जिला परिषद। ठीक है, तो पंचायत समिति जिला परिषद के प्रति अपने कार्यों के लिए उत्तरदायी होती है। जिस तरीके से ग्राम पंचायत पंचायत समिति के लिए उत्तरदायी होती है, इसी तरीके से पंचायत समिति जिला परिषद के लिए उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 30, अधिनियम के प्रावधान के अनुसार ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद अपने कार्य के लिए माह में कितनी बैठक आयोजित करता है? ठीक है, तो तीनों का ही अलग-अलग है कि कितने माह में कितनी बैठक होती है, उनको एक साथ ही यहाँ पर लिख दिया गया है ताकि आपको याद करने में आसानी होगी। देखिए, ग्राम पंचायत जो है वो 15 दिन में एक बार बैठक का आयोजन करती है, पंचायत समिति एक माह में एक बार करती है और जिला परिषद 3 माह में एक बार करती है। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है। यदि पूछा जाए कि ग्राम पंचायत जो है वो है एक माह में कितनी बार करेगी बैठक का आयोजन, तो 2 बार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, पंचायत समिति की बैठक के लिए गणपूर्ति हेतु कितनी उपस्थिति होनी जरूरी है? पंचायत समिति की बैठक के लिए गणपूर्ति यानी कोरम हेतु कितनी उपस्थिति होनी जरूरी है? तो सदस्यों की कुल संख्या का एक तिहाई जो है वह बैठक में उपस्थित होना कंपलसरी होता है। कितना? एक तिहाई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 32, पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्यों का संकेत किस अनुसूची में है? पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्यों का संकेत किस अनुसूची में है? इसका आंसर है अधिनियम की जो द्वितीय अनुसूची है उसमें पंचायत समिति द्वारा किए जाने वाले कार्यों का संकेत है। किसमें? अधिनियम की दूसरी अनुसूची में।
राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की प्रथम अनुसूची में ग्राम पंचायत के साधारण कार्य कौन-कौन से हैं? यहाँ से प्रश्न इस तरीके का पूछा जाता है कि आपको चार कार्य जो है वो दे दिए जाते हैं, जिसमें तीन तो पंचायती राज के होंगे और चौथा जो होगा वो नगरीय स्वशासन का दे दिया जाएगा। तो इस तरीके से वहाँ पर आपको आंसर चूज करना होता है। तो इसके लिए जरूरी है कि हमें पता हो कि ग्राम पंचायत के जो साधारण कार्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। वार्षिक बजट तैयार करना, प्राकृतिक आपदा में सहायता और लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना, ये सभी किसके कार्य होते हैं? ग्राम पंचायत के साधारण कार्य होते हैं। ठीक है, साधारण कार्य होते हैं। क्या होते हैं? वार्षिक बजट तैयार करना, प्राकृतिक आपदा में सहायता और लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की प्रथम अनुसूची में अभी हमने ग्राम पंचायत के साधारण कार्य देखे, अब हमें देखने हैं प्रशासनिक कार्य। तो प्रशासनिक जो प्रशासन में जो कार्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? जनगणना कराना, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ग्रामीण विकास योजनाओं का क्रियान्वयन का विवरण, बेरोजगारी के आंकड़े, जन्म मृत्यु विवाह पंजीयन, पंचायत अभिलेख, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि और कार्यक्रम। ठीक है, ये सभी प्रशासनिक कार्य होते हैं। तो हमने देखा कि वार्षिक बजट तैयार करना, प्राकृतिक आपदा में सहायता और लोक संपत्ति के अतिक्रमण को हटाना, ये तो उसके साधारण कार्य थे ग्राम पंचायत के। ठीक है, और उसके बाद ये प्रश्न में पूछा गया है कि ग्राम पंचायत के जो प्रशासनिक कार्य हैं वह कौन-कौन से हैं। तो प्रशासनिक कार्य में देखा हमने जनगणना, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ग्रामीण विकास योजनाओं का क्रियान्वयन का विवरण, बेरोजगारी के आंकड़े, जन्म मृत्यु विवाह पंजीयन कराना, पंचायत अभिलेख, कृषि उपज उत्पादन वृद्धि कार्यक्रम, ये सभी इसके प्रशासनिक कार्य होते हैं। क्वेश्चन थर्टी फाइव, पंच, अब हमने ग्राम पंचायत के देखे, नेक्स्ट है पंचायत समिति के मुख्य कार्य कौन से होते हैं। चलिए देखते हैं। वार्षिक बजट तैयार करना, ठीक है, यह वार्षिक बजट तैयार करना यह हमने ग्राम पंचायत में भी देखा था, और वार्षिक बजट तैयार करना यह भी पंचायत समिति का मुख्य कार्य होता है। सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ बनाना, भूमि सुधार, मृदा संरक्षण, लघु सिंचाई एवं पेयजल, गरीबी उन्मूलन, पशुपालन, सड़कें, बाजार, स्वास्थ्य, शिक्षा। ठीक है, तो ग्राम पंचायत से बड़े कार्य जो है वो पंचायत समिति के होते हैं। तो मुख्य कार्यों में वार्षिक बजट तैयार करना है, सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ, भूमि सुधार, मृदा संरक्षण, लघु सिंचाई एवं पेयजल, गरीबी उन्मूलन, पशुपालन, सड़कें, बाजार, स्वास्थ्य, शिक्षा, ये सभी किसके कार्य हैं? पंचायत समिति के कार्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी सिक्स, जिला परिषद का गठन किन सदस्यों से मिलकर होता है? जिला परिषद का गठन किन सदस्यों से मिलकर होता है? तो देखिए।
निर्धारित प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य होते हैं। जिला परिषद क्षेत्र से निर्वाचित निर्वाचित लोकसभा, विधानसभा के सदस्य, जिला सदस्य क्षेत्र से, ठीक है, जिला परिषद क्षेत्र से निर्वाचित जो लोकसभा, विधानसभा के सदस्य, जिला सदस्य क्षेत्र से निर्वाचक के रूप में पंजीकृत राज्यसभा के सदस्य, जिला परिषद क्षेत्र की समस्त पंचायत समितियों के प्रधान, ठीक है। तो ये सभी किसके सदस्य होते हैं? जिला परिषद का जो गठन होता है वो इन सदस्यों से मिलकर होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी सेवन, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की तृतीय अनुसूची के अनुसार जिला परिषद के कार्य कौन-कौन से होते हैं? तो अब हम जिला परिषद के कार्य देखेंगे। तो यहाँ पर जिले के आर्थिक विकास, सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ बनाना, कृषि का विकास, ठीक है, जिला स्तर पर, भू संरक्षण, ग्रामीण विद्युतीकरण को बढ़ावा देना, सामाजिक वानिकी के कार्यक्रमों के लिए भूमि विकास एवं वृक्षारोपण, घरेलू और कुटीर उद्योगों का विकास, एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग के लिए शिक्षा, ये सभी कार्य जिला परिषद के होते हैं। तो ये सभी कार्य हमने पंचायत समिति में या ग्राम पंचायत में नहीं देखे थे। तो इसी तरीके से प्रश्न जो है वो पूछ लिया जाएगा, ठीक है, कि एस सी एस टी और पिछड़ा वर्ग, इनके लिए शिक्षा जो है वह प्रमुख कार्य किसका है, ग्राम पंचायत का, पंचायत समिति का या जिला परिषद का? तब आपको वहाँ उत्तर देना होगा जिला परिषद का कार्य है। क्वेश्चन थर्टी एट, पंचायती राज में महिलाओं का कितना आरक्षण देय है? पंचायती राज में महिलाओं को कितना आरक्षण देय है? तो जो कुल संख्या होती है उसका एक तिहाई आरक्षण किसका है? महिलाओं का, पंचायती राज में। पंचायती राज में ओबीसी का आरक्षण देय है। भाई ओबीसी का आरक्षण कितना है? तो इनका आरक्षण है राज्य विधानमंडल की इच्छा पर, ठीक है, राज्य विधानमंडल की इच्छा पर है, क्योंकि यह तय नहीं है, उनकी इच्छा पर ही डिपेंड करता है कि वो पंचायती राज में ओबीसी को कितना आरक्षण देंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 41, राज्य वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? राज्य वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? इनका गठन राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। इसी तरीके से राज्य वित्त आयोग का किया जाता है और राज्य निर्वाचन आयोग का गठन जो है वह भी राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। राज्य वित्त आयोग का कार्य क्या होता है? अब क्या होता है भाई, फाइनेंस की बात हो रही है तो इसी से संबंधित कार्य होंगे इनके। स्थानीय संस्थाओं को कर राजस्व का बंटवारा करना और अनुदान की सिफारिश करना, यह राज्य वित्त आयोग का कार्य होता है। देखिए बहुत अच्छे से याद करना है, राज्य वित्त आयोग का कार्य क्या होता है? स्थानीय संस्थाएँ जो हैं वहाँ कर राजस्व का बंटवारा करना और अनुदान की सिफारिश करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, राज्य वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद में है? तो किस अनुच्छेद में है? 243 में, ठीक है। अनुच्छेद 243 के अंदर राज्य वित्त आयोग का गठन है और वह भी किसके अंदर? झ के अंदर। अनुच्छेद 243 झ के अंदर राज्य वित्त आयोग का गठन है। झ यानी या तो झ मिलेगा या फिर आपको ऑप्शन में मिलेगा आई, ठीक है, 243 आई। राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो हमने अभी देखा राज्य वित्त आयोग का गठन राज्यपाल करते हैं, तो राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भी कौन कर रहे हैं? राज्यपाल। नेक्स्ट है राज्य निर्वाचन आयोग का क्या कार्य होता है? तो देखिए आपसे ऑप्शन में जब पूछा जाएगा तो राज्य वित्त आयोग और राज्य निर्वाचन आयोग, यहाँ कंफ्यूजन होगा कि कार्य जो है वो कुछ कार्य निर्वाचन आयोग के दे दिए जाएँगे और कुछ वित्त आयोग के। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आएगी? देखिए राज्य निर्वाचन आयोग का कार्य होता है केवल स्थानीय संस्थाओं के निर्वाचन का संचालन करना। स्थानीय संस्थाएँ वही पंचायती राज संस्थाएँ जो हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद, तो इनका निर्वाचन का कार्य कौन कर रहा है? राज्य निर्वाचन आयोग कर रहा है। और राज्य वित्त आयोग का कार्य क्या था? उनका कार्य था स्थानीय संस्थाओं को कर राजस्व का बंटवारा करना और अनुदान की सिफारिश करना। तो आज का ये अंतिम प्रश्न था। आज हमने पंचायती राज व्यवस्था को कंप्लीट कर लिया है। आज हम करने वाले हैं नाइन्थ क्लास की पॉलिटी का अंतिम वीडियो, जिसमें हम जो पंचायती राज व्यवस्था पढ़ चुके हैं, आज हम करेंगे स्थानीय स्वशासन से संबंधित सभी प्रश्न और नाइन्थ क्लास की पॉलिटी आपकी पूरी हो जाएगी। कल से हम टेंथ क्लास की पॉलिटी स्टार्ट करेंगे। तो देखिए आप वीडियो जो है ना ही शेयर करते हैं और ना ही वीडियो पूरा देखते हैं, तो ये सभी मुझे पता चल जाता है। तो प्लीज़ वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिए, आपको इसकी अहमियत अभी नहीं पता लग रही है, लेकिन एग्जाम टाइम में आपको ना पछताना पड़े, इसीलिए मैं आपसे बार-बार कहती हूँ वीडियो को अच्छे से देखिए यदि आपको एग्जाम क्रैक करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, नगर निगम का कार्यकाल कितना होता है? तो आज हम नगरीय स्वशासन के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम इसे तीन भागों में बांटते हैं, नगर पालिका, नगर परिषद और नगर निगम। एक लाख से कम जनसंख्या वाले नगरीय क्षेत्र को नगर पालिका कहते हैं। उसके बाद एक लाख से पाँच लाख तक की जनसंख्या वाले को नगर परिषद कहते हैं और पाँच लाख से जो अबव होती है उसे हम कहते हैं नगर निगम। नगर निगम का कार्यकाल कितना होता है? नगर निगम का कार्यकाल कितना होता है? इसका सही आंसर है पाँच वर्ष। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुरूप जिन नगरीय क्षेत्रों में पाँच लाख से अधिक जनसंख्या हो उसे क्या कहेंगे? देखिए चौहत्तरवें संविधान संशोधन जिसमें नगरीय स्वशासन को जोड़ा गया, तिहत्तरवें संविधान संशोधन में ग्रामीण स्वशासन को जोड़ा गया।
तो यहाँ चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुरूप जिन नगरीय क्षेत्रों में पाँच लाख से अधिक जनसंख्या हो उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे नगर निगम। क्वेश्चन थ्री, नगर निगम के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को क्या कहते हैं? नगर निगम के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को क्या कहते हैं? आंसर है महापौर कहते हैं नगर निगम के अध्यक्ष को, और उप महापौर कहेंगे नगर निगम के उपाध्यक्ष को। नगर निगम का प्रथम नागरिक कौन होता है? जिस तरीके से देश का प्रथम नागरिक, राष्ट्र का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति जी होते हैं, उसी तरीके से नगर के जो प्रथम नागरिक होते हैं वो महापौर होते हैं, क्योंकि वह क्या होते हैं? नगर निगम के अध्यक्ष। नगर निगम के महापौर की अनुपस्थिति में सभी कार्य संपन्न किसके द्वारा किए जाते हैं? नगर निगम के महापौर की अनुपस्थिति में सभी कार्य किसके द्वारा पूरे किए जाते हैं? आंसर है उप महापौर। जिस तरीके से राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति सभी कार्य संभालते हैं, इसी तरीके से नगर निगम के यदि अध्यक्ष महापौर उपस्थित ना हो तो सभी कार्य कौन संभालेंगे? उप महापौर। नगर निगम के कार्यकाल समिति का गठन किसके द्वारा किया जाता है? नगर निगम के कार्यकाल समिति का गठन किसके द्वारा किया जाता है? इसका सही उत्तर है, इसका गठन किया जाता है महापौर, उप महापौर, परिषद में विपक्ष का नेता, परिषद द्वारा निर्वाचित सात सदस्यों द्वारा किया जाता है। इन सात सदस्यों में दो महिलाएँ होती हैं और कार्यकारी पदेन सचिव भी होता है। नगर निगम अपने कार्यों के लिए आय कहाँ से जुटाता है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ हम नहीं समझ पाते हैं कि जो नगर निगम है वह अपने कार्यों के लिए आय कहाँ से जुटाता है। तो देखिए वह संपत्ति कर, पशु कर, व्यवसाय कर, मनोरंजन कर, भूमि भवन के वार्षिक किराया, यहाँ से वह आय जुटाता है और सरकार से निश्चित प्राप्त अनुदान भी प्राप्त करता है। ठीक है, तो नगर निगम अपने कार्यों के लिए जो इनकम है वो कहाँ से जुटाता है? जो भी हम पर संपत्ति कर लगता है, पशु कर लगता है, व्यवसाय कर लगता है, मनोरंजन कर लगता है, भूमि या भवन पर जो भी किराया लगता है और सरकार से निश्चित प्राप्त अनुदान। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, जिस नगर क्षेत्र की जनसंख्या पाँच लाख से कम है वह नगर निगम में आता है या नगर परिषद में? तो बिल्कुल इसका तो आप झट से आंसर बता ही देंगे कि पाँच लाख से यदि कम है तो वो नगर परिषद के अंतर्गत आएगा। क्वेश्चन नाइन, नगर परिषद का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कौन होता है? देखिए नगर निगम का हमने देखा अध्यक्ष कौन होता है? महापौर होता है, उपाध्यक्ष उप महापौर होता है। अब नगर परिषद का अध्यक्ष होता है सभापति और उपाध्यक्ष होगा उपसभापति। ठीक है, दोनों को मिलाना नहीं है। जब हम बात करेंगे नगर निगम की तो वहां पर महापौर अध्यक्ष हैं और उप महापौर उपाध्यक्ष हैं, और नगर परिषद के अध्यक्ष सभापति हैं और उपाध्यक्ष उपसभापति हैं।
पार्षद का निर्वाचन कैसे होता है? पार्षद का निर्वाचन कैसे होता है? इसका आंसर है पार्षद का निर्वाचन प्रत्यक्ष रूप से वयस्क मताधिकार द्वारा गुप्त मतदान से होता है। नेक्स्ट है इलेवन, क्या लोकसभा और विधानसभा के सदस्य नगर परिषद के सदस्य होते हैं अथवा नहीं? देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि इस तरीके से आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि हम सोचते हैं कि यह तो लोकसभा और विधानसभा का सदस्य नहीं होगा। तो इसका आंसर है यस, लोकसभा और विधानसभा के सदस्य जो हैं वो नगर परिषद के सदस्य होते हैं। एक लाख से कम जनसंख्या वाले संक्रमणकालीन नगरीय क्षेत्र को क्या कहेंगे? तो देखिए यहाँ पर एक वर्ड आया है संक्रमणकालीन नगरीय क्षेत्र, तो आप बिल्कुल परेशान ना हो। हमें देखना क्या है, एक लाख से कम जनसंख्या वाले नगरीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं, तो हमें पता है कि वह क्या है, नगर पालिका। भारत सरकार यानी केंद्र सरकार द्वारा स्थानीय समस्याओं के निराकरण हेतु स्थानीय संस्था के गठन के लिए छावनी बोर्ड अधिनियम संसद में कब पारित हुआ? तो जो स्थानीय समस्याएं होती हैं, नगरीय समस्याएं होती हैं, और तो उनके निराकरण हेतु स्थानीय संस्था के गठन के लिए छावनी बोर्ड अधिनियम संसद में कब पारित हुआ? तो जो स्थानीय समस्याएं उनके निराकरण के लिए 1924 में छावनी बोर्ड अधिनियम पारित हुआ। क्वेश्चन 14, राजस्थान में एकमात्र छावनी बोर्ड की स्थापना कहाँ की गई? अब जो बच्चे क्वेश्चन आंसर अच्छे से नहीं कर रहे हैं उनके सामने ये प्रश्न जो है वो एग्जाम में आ जाए तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे, तो ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, ये कहाँ से आ गया। तो सब कुछ बुक में ही है। राजस्थान में एकमात्र छावनी बोर्ड की स्थापना कहाँ की गई? आंसर है नसीराबाद अजमेर में। भारत में वर्तमान में कितनी छावनी मंडल हैं? भारत में वर्तमान में कितनी छावनी मंडल हैं? तो इसका आंसर है चौसठ। आंसर कितना है? चौसठ। भारत में वर्तमान में चौसठ छावनी मंडल हैं। पंचायती राज संस्थाओं और नगरीय संस्थाओं के चुनाव कितने वर्ष बाद होते हैं? पंचायती राज संस्थाओं और नगरीय संस्थाओं के चुनाव कितने वर्ष बाद होते हैं? आंसर है हर पांच वर्ष बाद। किस संविधान संशोधन अधिनियम से नगरीय स्वशासन संस्थाओं को प्रभावी व सशक्त स्थिति प्राप्त है? किस संविधान संशोधन से नगरीय स्वशासन संस्थाओं को प्रभावी और सशक्त स्थिति प्राप्त है? इसका आंसर है चौहत्तरवां संविधान संशोधन। और अनुसूची कौन सी? बारहवीं। कौन राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व बंटवारे के लिए उत्तरदायी है? तो कौन है? राज्य सरकार और स्थानीय शासन के स्थानीय शासन के बीच में, तो वो है राज्य वित्त आयोग। हमने देखा था राज्य वित्त आयोग का कार्य ही होता है रेवेन्यू को कलेक्ट करना और उसका बंटवारा करना।
राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान संविधान में किस अनुच्छेद में है? तो राज्य वित्त आयोग का गठन का प्रावधान जो है वो संविधान के 243 अनुच्छेद में है और किसके अंतर्गत है? आई के अंतर्गत है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी, देश का पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ? देखिए एक बार ये आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है, देश का पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ? तो यह हुआ मद्रास में सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में। मद्रास में सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में पहला नगर निगम स्थापित हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी वन, भारत में नगरीय निकायों के ढांचे का स्वरूप कैसा है? तो देखिए अब ये प्रश्न जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि पंचायती व्यवस्था के अंतर्गत जो ग्रामीण निकाय हैं उनके ढांचे का स्वरूप हमने देखा लंबवत है, ठीक है, हमने देखा लंबवत है। और नगरीय निकायों के ढांचे का स्वरूप कैसा है? क्षैतिज है। इसे हम इस तरीके से बांटते हैं, क्षैतिज रूप में बांटते हैं, जिसमें सबसे फर्स्ट आता है नगर निगम, सेकंड आता है नगर परिषद और थर्ड आता है नगर नगर पालिका। लेकिन जब हम ग्रामीण निकायों की बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि देखते हैं कि वह नीचे से ऊपर की तरफ यानी लंबवत जाता है। सबसे नीचे आता है, क्या आता है? ग्राम पंचायत, उसके बाद पंचायत समिति और उसके बाद जिला परिषद। भारत में नगरपालिका का कार्यकाल कितना होता है? भारत में नगरपालिका का कार्यकाल देखिए, नगरपालिका, नगर निगम, नगर परिषद, इनका कार्यकाल पाँच वर्ष का ही होता है। लेकिन अगर ऑप्शन में इस तरीके से आ जाए प्रथम बैठक की तिथि से पाँच वर्ष, तो ये बिल्कुल उपयुक्त आंसर होगा, ठीक है। कार्यकाल कितना होता है? जो प्रथम बैठक होती है तब से स्टार्ट हो जाता है और पाँच वर्ष तक रहता है। नगर निगम के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? नगर निगम के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो नगर निगम, अब देखिए नगर निगम का कार्यकाल नहीं, यहाँ पर अध्यक्ष का कार्यकाल पूछा है। तो अध्यक्ष का कार्यकाल क्या होगा? अध्यक्ष का कार्यकाल होगा कि जिस दिन वो शपथ लेते हैं, तो शपथ ग्रहण की तिथि से पाँच वर्ष तक कार्यकाल होता है। इससे पहले के क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया था, इससे पहले के क्वेश्चन में पूछा गया था कि जो नगर पालिका है उसका कार्यकाल कितना होता है, ठीक है। नगर पालिका क्या है? एक संस्था है, उसका कार्यकाल क्या है? जिस दिन बैठक होती है उस बैठक से लेकर पाँच वर्ष तक। लेकिन यहाँ क्या है, नगर निगम के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो जब वो शपथ ले लेते हैं उस शपथ ग्रहण तिथि से पाँच वर्ष तक। तो प्रश्नों के जो लैंग्वेज है उसको समझने की कोशिश कीजिएगा और फिर अपने सही आंसर को लगाइएगा। जिला निर्वाचन अधिकारी के उत्तरदायी का निर्वहन किसके द्वारा किया जाता है? जिला निर्वाचन अधिकारी के उत्तरदायित्व का निर्वहन किसके द्वारा किया जाता है? इसका आंसर है जिला कलेक्टर द्वारा। ठीक है, ये आपका अंतिम प्रश्न था और आज आपकी नाइन्थ क्लास की पॉलिटी पूरी होती है। इसी तरीके से टेंथ क्लास की करेंगे। Thank you.